मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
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 मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे, नंदलाल सांवरिया मेरे।
Hello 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 hello. Good morning भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। की हाल चाल? वधिया हो, तंदुरुस्त हो, फैमिली वधिया एकदम? चलो बहुत वधिया। आज तो सुबह की शुरुआत ही पता नहीं कैसे हुई है। वाईफाई नहीं चल रहा, मेरा एसी नहीं चल रहा, मेरा पंखा नहीं चल रहा, पता नहीं आज क्या हुआ पड़ा है। कोई नज़र बट्टू ने नज़र लगा दी थी क्या? ठीक है, आज तो गर्मी क्लास में मेरे को गर्मी में लेनी थी, बट मेरे को यह था कि चलो लाइव चल रही होगी ना तो गर्मी का पता नहीं लगता। अब ऐसे नालायक वाईफाई में भी दिक्कत आ रही है, बट मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मैं क्लास लूँ ही ना, क्योंकि ऑलरेडी आज चौबीस तारीख हो चुकी है और मैंने पहले भी कहा था कि टाइम बहुत कम है, इसके बाद आप क्लासेस देख नहीं पाएंगे, तो कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देखो, हमें देखने से मतलब है। ये नहीं कि तुम्हें हाँ माना कि लाइव की फील नहीं आएगी, बट इसका मतलब ये नहीं कि हम क्लास ही ना देखें, वो तुम्हारा नुकसान है, इसके अंदर मेरा नुकसान नहीं है। जब मैं क्लास रिकॉर्ड करके आपको गर्मी के अंदर दे सकता हूँ तो आपका भी फर्ज बनता है, चाहे वो स्पीड फास्ट करके सुनो, चाहे वो जैसे भी सुनो, अपने क्लास देखनी जरूर है, बस ये बात ध्यान दो, ठीक है ना। और आज हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने हैं, तो गलती से वो मिस मत कर देना क्लास, बस ये बात ध्यान दो, ठीक है। अच्छा एक बात और सुनना, आज मैं एक तीन मिनट की वीडियो डालूंगा, उसको ना हेडफोन लगा के सुनना।
उसको हेडफोन लगा के सुनना। अब उसमें क्या है वो नहीं बता रहा, जब मैं अपलोड करूँगा उसको बिना हेडफोन के मत सुनना। बच्चा कह रहा है ऐसा आपने क्या बोला है, वो तुम्हें पता लगेगा और उस वीडियो के बाद तुम दिल से कमेंट करोगे, इतना मेरा वादा है जी, ठीक है जी। तो मैं वो शाम को वीडियो डाल दूंगा, अ, मतलब चार या पाँच बजे के राउंड, तो सबने वो देखनी जरूर है। आ जाओ फटाफट से। अब एक तो आज हमें कुछ क्वेश्चंस हमारे बैलेंस बचे थे जो हमने मैराथन ली थी छः साढ़े छः घंटे की, उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस हमारे बैलेंस बचे थे, एक बार फटाफट से वो हम कंप्लीट कर लेते हैं जी, ठीक है ना, ताकि हमारे सारे के सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो हैं वो ख़त्म हो जाएं। और फिर मैं कल आपको कोशिश करूँगा, कल मैं आपको मॉक टेस्ट बना के दे दूंगा। कल मैंने मॉक टेस्ट कहा था आपको? नहीं, पच्चीस तारीख मैंने कहा था कि मैं मिक्स क्वेश्चन लूँगा, हाँ, बट कल हमारी क्लास होगी शाम को, क्योंकि आज मुझे होम टाउन निकलना है, पच्चीस तारीख कल इलेक्शन है, तो इसलिए मेरे को होम टाउन निकलना है, तो कल मैं लूँगा शाम को क्लास। हेलो भाई साहब, ओए इधर, कल मैं लूँगा शाम को क्लास। फिर छब्बीस तारीख को मॉक टेस्ट बना के दूंगा, सत्ताईस तारीख को मॉक टेस्ट बना के दूंगा, और फिर कुछ प्लान करते हैं किस तरह से आगे हम बढ़ेंगे जी, ठीक है जी। चलो अब एक बार टाइम वेस्ट ना करते हुए फटाफट से अब सारे के सारे बच्चे यहाँ पे आ जाओ जी। अब कुछ क्वेश्चन जो हमें प्रैक्टिस करने हैं ये आपके सामने है। I think यहाँ तक हमने क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। हेलो ओए, आपको बार बार करूँगा, ये फील मत लेना कि रिकॉर्डिंग चल रही है, भाई मैं तुम्हें सबको देख रहा हूँ, ध्यान रखना चाहिए, ठीक है ना। तो सारे चुप करके क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे, मैं यहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा, आपने घर में प्रैक्टिस करने हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, गलती से भी इसको इग्नोर मत कर देना, बस ये बात ध्यान दो जी। मैं आपको बार बार इसलिए कह रहा हूँ, इस बार मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि जो ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो एग्जाम के अंदर सीधे बन सकते हैं, बस ये बात ध्यान दो जी, ठीक है जी। चलो अब एक बार फटाफट से यहाँ पे आ जाओ जी। अब सबसे पहला क्वेश्चन नंबर वन जो आज हमें स्टार्ट करना है वो यहाँ से हमें स्टार्ट करना है। आओ अब एक बार चेक करते हैं क्वेश्चन है क्या जी। इधर देखो ध्यान से। अब सबसे पहला क्वेश्चन, अच्छा पहली बात, इसमें सारे के सारे क्वेश्चन जो होंगे ना वो टोटल इनकम निकालने वाले होंगे, मतलब यहाँ पे हमें टैक्स लाइबिलिटी निकालनी पड़ेगी, तो क्वेश्चन हमारे इंटरेस्टेड भी होंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी होंगे। एक बार चेक करो, क्वेश्चन नंबर वन पे आओ जी। अब सबसे पहले कह रहा है mister DP, okay, mister DP has earn gross salary छः लाख पचपन हजार रुपये। पहली बात क्या है, ग्रोस सैलरी है। ग्रोस सैलरी मतलब इसमें अभी हमें डिडक्शंस विडक्शन सब माइनस करनी है, ये ग्रोस सैलरी दी हुई है। फिर वो कह रहे हैं इंक्लूडिंग एच आर ए पैंतालीस हज़ार रुपये, इसमें एच आर ए इंक्लूड है पैंतालीस हज़ार रुपये का, ठीक है। ही हैज़ पेड रेंट पंद्रह हज़ार per month as rent for his residential accommodation, वो पंद्रह हज़ार रुपये का रेंट पे कर रहा है, ठीक है। Beside that he earn twelve thousand for saving bank deposit during the year तेईस चौबीस। At the sum, at the same time he deposit sixty five thousand to PPF. You are required to compute total income. आपको टोटल इनकम निकालनी है। अगर उसने वन वन फाइव बी एस सी नहीं लिया तो क्या होगा, और अगर वन वन फाइव बी एस सी लिया है तो क्या होगा, ये दोनों केस में टोटल इनकम निकालनी है, बस ये बात ध्यान दो।
अब मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, अब सबसे पहले ऐसा करते हैं, अगर मान लो उसने ऑप्शनल स्कीम ली है तब क्या होगा, और अगर मान लो डिफ़ॉल्ट स्कीम ली है तब क्या होगा। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है। अब जो भी यहाँ पर आपका एच आर ए है, क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है कि जो भी आपका यहाँ पर एच आर ए है, अब मेरे को ये क्लियर करो, डिफ़ॉल्ट स्कीम वाले केस में सारा का सारा एच आर ए टैक्सेबल होता है और ऑप्शनल स्कीम वाले केस में एच आर ए की एग्जम्पशन हमें मिलती है। बस ये बात ध्यान दो जी। अब एक बात मेरे को सोच के बताना जी, आपने यहाँ पर किराया कितना पे किया है, पंद्रह हज़ार पर मंथ किराया पे किया है, तो पूरे साल में आपने किराया पे किया होगा, अगर आप चेक करोगे पंद्रह हज़ार मल्टीप्लाई ट्वेल्व, तो किराया पे किया होगा वन एट्टी। हाँ जी, किराया कितना पे किया होगा आपने, वन एट्टी यहाँ पे किराया पे किया होगा। अब अगर वन एट्टी किराया पे किया तो least of the following shall be exempt. अब किसमें से लीस्ट आएगा, पहला एक्चुअल में एच आर ए कितना मिला, तो उसने मिला, उसने बोला पैंतालीस हज़ार मिला। फिर रेंट पेड कितने है जी, रेंट पेड आपका निकल के आ रहा है one lakh eighty thousand minus में ten percent of salary. Salary मेरी कितनी है, छः पचपन है। अब अगर सैलरी मेरी यहाँ पे छः पचपन है, इसमें पैंतालीस हज़ार पे एच आर ए का भी इंक्लूड है, तो पहले तो वो एच आर ए बाहर निकाल दो, तो छः पचपन में से पैंतालीस हज़ार एच आर ए गया, तो सैलरी मेरी एक्चुअल में छः लाख दस हज़ार है। अब अगर मैं इसका टेन परसेंट देखूंगा तो कितना आएगा जी, यहाँ पे ये आएगा सिक्सटी वन थाउजेंड। हाँ नहीं, कितना आएगा, सिक्सटी वन थाउजेंड जो है वो यहाँ पे आपका निकल के आएगा। और फिर अगर मान लो यहाँ पर कुछ भी नहीं बोला तो हम मानेंगे जो घर है वो अदर देन मेट्रो सिटी में है, तो सैलरी का अगर मैं चालीस परसेंट निकालूंगा तो ये आ गया छः लाख पचपन हज़ार माइनस पैंतालीस हज़ार का चालीस परसेंट, तो ये आएगा दो लाख चवालीस हज़ार। तो अब एक बार चेक करना लेस क्या आ रहा है जी, वन एट्टी माइनस में सिक्सटी वन, तो यहाँ पे आ रहा है एक लाख उन्नीस हज़ार। तो लेस कितना आ रहा है, लेस आ रहा है पैंतालीस हज़ार। तो मतलब ये लेस आ रहा है तो ये सारा एग्जाम्प्ट है जी। फिर ये सारा क्या हो जाएगा, ये सारा एग्जाम्प्ट है। नहीं आ रही मेरे पास समझ में। हेलो भाई साहब, इधर देखो ध्यान से, याद करो एच आर ए वाले केस में तुमने क्या किया था, एच आर ए वाले केस में least of the following shall be exempt. पहला क्या था, एक्चुअल, पहला क्या निकल के आ रहा है एक्चुअल, फिर दूसरा रेंट पेड माइनस में टेन परसेंट ऑफ सैलरी, और तीसरा अगर मेट्रो सिटी में नहीं है तो सैलरी का चालीस परसेंट। अब अगर आप चेक करोगे रेंट पेड वन एटी है, सैलरी का टेन परसेंट छः दस मतलब इकसठ हज़ार। अब ये इकसठ हज़ार कैसे आया, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, सैलरी छः पचपन है बट उसमें एच आर ए इंक्लूड है, तो सैलरी छः दस बनी, छः दस का टेन कितना हो गया इकसठ हज़ार, तो वन एट्टी प्लस में सिक्सटी वन, तो ये अप्रोक्सीमेट आ रहा है एक लाख उन्नीस हज़ार। आप चेक करो लेस क्या बनेगा पैंतालीस, तो सारा का सारा एच आर ए मेरा एग्जम्प्ट है। अब ये एग्जम्पशन जो मिलेगी ऑप्शनल स्कीम वालों को मिलेगी, डिफॉल्ट स्कीम वालों को नहीं मिलेगी। तो आप एक बार चेक करो, अब यहाँ पे एच आर ए उसने एग्जम्पशन माइनस कर दी पैंतालीस, भाई इसमें एच आर ए इंक्लूड है, पैंतालीस हज़ार माइनस कर दिया, यहाँ पर माइनस नहीं किया क्योंकि वहाँ फुली टैक्सेबल है।
अब अभिजीत ये बात कहते हैं, यार गाबा सर एक बात बताओ, बट यहाँ पर तो पैंतालीस हज़ार ऐड होना चाहिए ना, टैक्सेबल है। अरे मेरे नालायक बच्चे, छः पचपन के अंदर पैंतालीस हज़ार ऐड है ना। अब अगर छः पचपन के अंदर पैंतालीस हज़ार पे ऐड है तो दोबारा से ऐड क्यों करोगे बताओ? तो सिंपल सी बात ये निकल के आ रही है कि यहाँ पैंतालीस माइनस करेंगे, यहाँ माइनस नहीं करेंगे, वहाँ पे टैक्सेबल होगा, बस ये बात ध्यान दो। आगे फिर देखो सैलरी यहाँ पे छः दस आ गई, यहाँ पे छः पचपन है। फिर स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है वो दोनों केस के अंदर मिलेगी, चाहे आपने कोई भी स्कीम ली हो, वो आपने यहाँ से माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो आपकी इनकम अंडर एट सैलरी कितनी आ गई, पाँच लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी की इनकम है, और यहाँ पर छः लाख पाँच हज़ार रुपये सैलरी की इनकम है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। फिर अगला पॉइंट देखो, उसने बोला यहाँ पे बारह हज़ार रुपये का सेविंग का इंटरेस्ट आ रहा है। अब दोनों के अंदर बारह बारह हज़ार रुपये सेविंग का इंटरेस्ट यहाँ पे ऐड कर दोगे, फिर आ जाएगी ग्रॉस टोटल इनकम, ये निकल के आ गई। फिर माइनस में करोगे डिडक्शन, कौन सी, अंडर सेक्शन एटी सी पीपीएफ वाली। अब एटी सी जो मिलेगा वो ऑप्शनल वालों को मिलेगा, डिफॉल्ट वालों को नहीं मिलेगा। तो एक बार चेक करो यहाँ पर जी, अब पैंसठ हज़ार ये माइनस हो गया, ठीक है जी। उसके बाद दस हज़ार पे सेविंग के इंटरेस्ट के डिडक्शन मिलेगी एट्टी टी टी ए के अंदर, और ये जो है वो डिफॉल्ट वालों को नहीं मिलेगी। तो पैंसठ और दस कितना हो गया, सेवेंटी फाइव। अब ये सेवेंटी फाइव माइनस कर दोगे तो आपकी टोटल इनकम फोर नाइन्टी सेवन आ रही है, यहाँ सिक्स लाख सेवनटीन थाउजेंड आ रही है जी, ठीक है जी। अब चेक करो, ये फोर लैख नाइन्टी सेवन है तो इनकम पाँच लाख तक है। अब अगर इनकम पाँच लाख तक है तो जो भी टैक्स बनेगा उतने की रिबेट मिल जाएगी, टैक्स बनेगा जीरो। अरे मेरे को एक बात बताओ, अगर तुम ऑप्शनल स्कीम लेते हो तो क्या तुम्हें पाँच लाख तक रिबेट नहीं मिलती? मिलती है। तो यहाँ पर इनकम कितनी है, फोर नाइन्टी सेवन, तो जो भी तुम्हारा टैक्स बनेगा उतने की तुम्हें रिबेट मिल जाएगी, टैक्स बनेगा जीरो जी। और यहाँ पे छः लाख सत्रह हज़ार, याद करो यहाँ पर इनकम अगर सात लाख तक होती है तो सात लाख तक की इनकम पे जो भी टैक्स बनेगा उतने की रिबेट मिलेगी। अब अगर इनकम छः लाख सत्रह हज़ार है तो छः लाख से ऊपर कितने हैं, सत्रह हज़ार, उसका टेन परसेंट प्लस में पंद्रह हज़ार, सोलह सात सौ, इतने की ही रिबेट मिलेगी, तो टैक्स यहाँ पर भी जीरो बनेगा। ये दोनों का करेक्ट आंसर निकल के आएगा, बस ये बात ध्यान दो, ठीक है जी। तो ये वाला क्वेश्चन इस तरह के टोटल इनकम और टैक्स लाइबिलिटी वाले क्वेश्चन इस बार हमारे एग्जाम के अंदर भी बन सकते हैं, बस ये बात ध्यान देना चाहिए। क्या आपको बात समझ में आ रही है? तो क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, बस एक पॉइंट इसमें आपको ध्यान देने वाला है, वो एच आर ए वाला है, ठीक है ना। बस वो ध्यान देना कि H R A normal scheme वालों में एग्जम्पशन मिलेगी, डिफॉल्ट स्कीम वालों में कोई भी एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, बस ये पर ध्यान दो जी, ठीक है जी। चलो अब अगले पॉइंट पर आओ जी। अब देखो इलस्ट्रेशन नंबर वन, अगला पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है ग्रोस टोटल इनकम जो है मिस्टर एक्स की, a tax consultant base at Mumbai, वो कितनी है जी, अठारह लाख रुपए, इनकम फ्रॉम प्रोफेशन से आ रही है, ठीक है जी।
और उसके बाद सत्रह lakh and interest on bank deposit एक लाख। ग्रोस टोटल इनकम जो है, अच्छा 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 अच्छा, ग्रोस टोटल इनकम जो है वो अठारह लाख रुपए है, जिसमें सत्रह लाख रुपए उसकी प्रोफेशन की इनकम है और एक लाख रुपए उसको एफडी का इंटरेस्ट आ रहा है। ठीक है, आगे देखो, फिर ही, ही पे थ्री लाख एज हाउस रेंट। अब अगर वो हाउस रेंट पे कर रहा है, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन, अगर वो हाउस रेंट पे कर रहा है तो क्या यहाँ पे वो एच आर ए क्लेम करेगा? आंसर इज नो। याद करो ये तो बिजनेसमैन है, प्रोफेशनल की इनकम है, तो यहाँ पे वो डिडक्शन क्लेम करेगा एटी जी जी वाली, अगर आपको याद आ रहा हूँ। हेलो भाई साहब, ओए इधर एटी जी जी वाली, वो हाउस रेंट वाले केस में है ना, तो यहाँ पर मिलेगा एटी जी जी। अब उसके बाद एक और ही, फिर ही deposit fifty thousand public provident fund, यहाँ पर बेनिफिट किसका मिलेगा? एटी सी का मिलेगा। फिर वो कह रहे compute his taxable income for the assessment year चौबीस पच्चीस, बताओ कितना आएगा अगर उसने one one five B S C नहीं लिया या अगर one one five B S C लिया, दोनों केस में क्या होगा ये आपको बताना है जी। अब अगले पॉइंट पर आ जाओ जी। अब देखो यहाँ पे ग्रॉस टोटल इनकम कितनी आ रही है, सत्रह लाख रुपए बिजनेस की इनकम, एक लाख रुपए इंटरेस्ट एफडी अदर सोर्स की इनकम, टोटल इनकम अठारह लाख रुपए। माइनस में करोगे डिडक्शन अंडर सेक्शन एटी सी, एटी सी जो बनेंगे वो कितना बनेगा, पचास हजार रुपये। और अगर बात करूंगा एट्टी डबल जी जी, अब एट्टी डबल जी हमें निकालने के लिए हमें निकालनी पड़ती है एडजस्टेड टोटल इनकम, अगर आपको याद आ रहा हो। अच्छा, एट्टी डबल जी के अंदर बेनिफिट कितना मिलता है, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग। अब लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग किसमें से, पहला, पहला यहाँ पे आएगा पच्चीस percent of adjusted total income. Second यहाँ पे आता है रेंट पेड माइनस में ten percent of adjusted total income. फिर थर्ड यहाँ पे आता है five thousand per month, eighty double G के अंदर ये लिमिट है, इनमें से लेस वाला डिडक्शन मिल जाएगी, बाकी टैक्सेबल है। अब एक बात मेरे को बताओ, एडजस्टेड टोटल इनकम कैसे निकलती है? टोटल इनकम में से सारी डिडक्शन माइनस करके एट्टी डबल जी को छोड़कर, तो अट्ठारह लाख में से आप माइनस कर दो यहाँ पे आपका पचास हज़ार रुपये एट्टी सी वाला, तो साढ़े सत्रह लाख रुपए की आपकी एडजस्टेड टोटल इनकम आएगी। इसका टेन परसेंट अगर आप चेक करोगे one lakh seventy five thousand. अब यहाँ पे रेंट कितना पे कर रहा है, तीन लाख, तो तीन लाख में से वन सेवेंटी फाइव माइनस किया तो एक लाख पच्चीस हज़ार बच गया। फिर पाँच हज़ार पर मंथ है, मतलब साठ हज़ार रुपये साल का। और अगर मैं एडजस्टेड टोटल इनकम का मतलब साढ़े सत्रह लाख का अगर मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालूंगा तो बहुत ज़्यादा आएगा, तो लेस क्या बनेगा, लेस बनेगा साठ हज़ार, मतलब साठ हज़ार रुपये की डिडक्शन मिलेगी एट्टी डबल जी के अंदर। बस ये बात ध्यान दो जी। तो अगर आप चेक करोगे यहाँ पर एट्टी सी और एट्टी डबल जी माइनस कर दिया साठ हज़ार रुपये, और ये इनकम आपकी टोटल इनकम आ रही है सोलह लाख नब्बे हज़ार रुपये। अब एट्टी डबल जी कैसे निकाला वो आपके सामने साठ हज़ार और वही साढ़े सत्रह लाख का पच्चीस परसेंट और साढ़े अपना three lakh minus one seventy five, one twenty five less बनेगा साठ हज़ार, इतने के आपको एट्टी डबल जी का बेनिफिट मिल जाएगा। बस ये पर ध्यान दो। और हाँ, अगर one one five B S C लूंगा तो बस अठारह लाख ही आंसर आएगा। रीजन क्योंकि डिडक्शन मिलनी नहीं है, जब डिडक्शन ही नहीं मिलनी है तो वही मेरी टोटल इनकम बन जाएगी, तो आंसर जो बनेगा वो अठारह लाख रुपए का बनेगा। बस ये पर ध्यान दो।
अब बताओ मुझे कोई दिक्कत तो नहीं है भाई साहब? हाँ जी भाई साहब, अब बताओ कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी अजीब लग रहा हो तो बता दो भाई। पल्ले पढ़ रहे हैं क्वेश्चन ओए आलोक, अंजुला, ब्रीति, क्या मेरी बातें पल्ले पड़ रही हैं आपको? सर मजा सा नहीं आ रहा, लाइव ले लेते हैं। मैं तो सुबह सात बजे उठ के बैठ गया था नालायक को, मेरे को पता ही नहीं था वाईफाई की प्रॉब्लम चल रही है। अब वाईफाई बच्चा कह रहा है वाईफाई साढ़े आठ नौ बजे देख लेना, नौ बजे देख लेता, फिर वाईफाई नहीं चल रहा था तो फिर दस बजे, और मेरी ग्यारह बजे तो क्लास ही है। अब ग्यारह बजे मेरी रेगुलर बैच की क्लास है, पता लगे ये क्लास मिस हो जाती, तुम तुम झेल पाते इसको? बच्चा कह रहा हाँ मैं तो नहीं झेल पाता नालायक हूँ, मेरे लिए क्लास बहुत ज़रूरी है प्रैक्टिस वाली, तुम्हारे लिए प्रैक्टिस वाली ज़रूरी नहीं है, मेरे को लग रहा है तुम्हारे हालात, क्योंकि तुम्हें प्रैक्टिस करने का इतना मन नहीं करता तुम्हारा, बट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी, अब अगले पॉइंट पर आओ जी, अगले पॉइंट पर आओ। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टेन पर आओ। अब ये क्वेश्चन नंबर टेन जो है ना, अब यहाँ से हमारे एएमटी वाली बातें स्टार्ट हो रही हैं। एक पॉइंट हमने किया था एएमटी और मैट का जी। अब याद आ रहा है एएमटी जो है, एएमटी का रेट कितना होता है? 18.5%। और एएमटी किस पे लगता है? एडजस्टेड टोटल इनकम पे। और याद करो एएमटी की जो एडजस्टेड टोटल इनकम निकलती है वो कैसे निकलती है? गवर्नमेंट कहती है जो भी तुम्हारी नॉर्मल इनकम होती है, जो तुम नॉर्मल इनकम निकालते हो उसमें जोड़ देते हो क्या? चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन अंडर हेडिंग सी। अब हेडिंग सी वाली कौन सी है? A T I A, I B, I C, ये सारी के सारे जो हैं वो हेडिंग सी वाली हैं। उसके बाद फिर जोड़ दो थर्टी फाइव ए डी, फिर जोड़ दो सेक्शन टेन डबल ए, फिर माइनस कर दो डेप्रीसिएशन जो थर्टी फाइव ए डी के अकॉर्डिंग मिलता, और फिर बैलेंस जो आएगा वो आएगा एडजस्टेड टोटल इनकम, उसका 18.5% जो है वो एएमटी देना होगा। बस ये बात ध्यान दो जी। आओ जी अब एक बार चेक करते हैं वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं compute tax liability of the firm X N company for the assessment year चौबीस पच्चीस। ठीक है जी। अब वो कह रहे हैं considering the provision of section number one one five J C, मतलब वन वन फाइव जे सी के प्रोविजन कंसीडर करने हैं। अगर वो ये नहीं कहता तो हम नॉर्मल केस में भी करके आते हैं। अब यहाँ पर वन वन फाइव जे सी के प्रोविजन हमें कंसीडर करने हैं, मतलब एएमटी भी निकालना पड़ेगा हमें। ठीक है। अच्छा पहले एक बार ये चेक करो, यहाँ पे वो कह रहे हैं कि एक फर्म है, क्या फर्म पे एएमटी लगता है? भाई साहब ओए ओए इधर, क्या फर्म पे एएमटी एप्लीकेबल होता है? यस होता है। अच्छा क्या एएमटी फर्म पे स्टार्टिंग से एप्लीकेबल होता है या एक लिमिट के बाद होता है? अब गलती से ये मत कह देना कि लिमिट के बाद होता है। आपको ये बात तो मैंने पहले भी बता चुका हूँ, कई बार बता चुका हूँ कि भैया फर्म वाले केस में जो एएमटी एप्लीकेबल होता है वो स्टार्टिंग से लगता है जी। मतलब वहां पे कोई दस और बीस लाख रुपए की लिमिट नहीं होती, स्टार्टिंग से फर्म को एएमटी देना होता है। बस ये बात ध्यान दो जी। तो एक बार यहाँ पे चेक करो, तो बिजनेस की जो बिजनेस इनकम है फर्म की ये आ रही है इक्कीस लाख पाँच सौ before deduction under section thirty two, इसमें भी थर्टी टू डेप्रीसिएशन माइनस नहीं किया, ठीक है, and before deduction thirty five A D वो माइनस नहीं किया, because of which depreciation of forty thousand can not be claim. भाई इसकी वजह से डेप्रीसिएशन मैं क्लेम नहीं कर सकता क्योंकि सौ परसेंट की डिडक्शन मुझे अलाउड हो जाती है थर्टी फाइव एडी के अंदर। और फिर एट्टी आई बी जो है वो एक लाख रुपए के है और डोनेशन पे किया पॉलिटिकल पार्टी को एट्टी फाइव थाउजेंड की। अब उसने कहा जी आप टैक्स लाइबिलिटी निकाल दो। एक बार ऐसा करते हैं, पहले अगर मैं नॉर्मल बात करता हूं तो नॉर्मल केस में क्या होगा, नॉर्मल केस में ग्रॉस टोटल इनकम तुम्हारी है इक्कीस लाख पाँच सौ माइनस में थर्टी फाइव एडी की डिडक्शन ग्यारह लाख रुपए, तो इनकम तुम्हारी बच गई दस लाख पाँच सौ, ये तुम्हारी इनकम है जी। अब इसमें से माइनस करेंगे डिडक्शन, अब कौन कौन सी माइनस होंगे जी, पहला पहला हम माइनस करेंगे एट्टी आई बी एक लाख रुपए का, फिर पॉलिटिकल पार्टी वाला एट्टी जी जी सी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन एट्टी जी जी सी के अंदर मिलती है, वो कितनी मिलेगी एट्टी फाइव। तो एक बार चेक करो, वन लाख ये एट्टी फाइव ये, तो आपकी नेट इनकम जो आ गई वो ये आ गई। अब अगर मेरी नेट इनकम ये निकल के आ रही है, उसने कहा टैक्स निकालो। अब उसने क्वेश्चन में ना कुछ नहीं कहा कि टैक्स निकालना कैसे है, वन वन फाइव बी ए सी या नॉर्मल, बताओ किससे निकालूं, बताओ नॉर्मल से निकालूं डिफॉल्ट से निकालूं? हो वैसे तो महानालायक बच्चे ही, अरे नालायक को पार्टनरशिप फर्म है, पार्टनरशिप फर्म में स्लैब रेट मत लगा देना, तभी मैं तुम्हें कंफ्यूज कर रहा था, क्योंकि आप अभी अगर मैं नहीं बोलता, आप में से कई बच्चे मुझसे क्वेश्चन पूछते, सर सर स्कीम कौन सी लगानी है, तो पहले ऊपर क्वेश्चन पढ़ भी लिया करो। और जो मैंने पंद्रह मिनट वाली वीडियो डाली थी उसके अंदर मैंने ये कहा था क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना, मतलब चेक करना रिक्वायरमेंट उसने क्या मांगी है। तो पार्टनरशिप फर्म वाला क्वेश्चन है, वहां पे स्कीम का मतलब ही नहीं है, जो इनकम है उसका फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स है। अब एक बार यहाँ पे चेक करो, देखो यहाँ पे आठ पंद्रह पाँच सौ का थर्टी परसेंट हो गया, प्लस में चार परसेंट सेस हो गया, ये आपका टैक्स निकल के आ गया इस तरह से। अब, अब हमें यहाँ पे निकालना है एएमटी। अब एएमटी निकालने के लिए क्या करेंगे, इसी इनकम को हम बेस बना लेंगे एएमटी निकालने के लिए। अब इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले एट्टी आई बी, कितना है एक लाख जोड़ दिया, फिर ऐड करो थर्टी फाइव ए डी, वो कितना था दस लाख साठ हजार, वो जोड़ दिया। अच्छा दस साठ कैसे आया था, वो ग्यारह लाख था, वो ग्यारह लाख, बट चालीस हजार रुपए का डेप्रीसिएशन भी माइनस करते हैं। भाई गवर्नमेंट का ग्यारह लाख जोड़ देंगे, बट थर्टी फाइव एडी में चालीस हजार रुपए का तुम डेप्रीसिएशन क्लेम करते, वो माइनस कर दो, तो कितना आ गया दस साठ आ गया। तो तुम्हारी एडजस्टेड टोटल इनकम आ गया उन्नीस पचहत्तर पाँच सौ, इसका एटीन पॉइंट फाइव परसेंट तुम्हारा यहाँ पर आ गया जी। अब ये तुम्हारा एएमटी है, चार परसेंट सेस, तो एएमटी आएगा three eighty zero eight five. अब मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अब बताओ मुझे क्या पे करना है जी। ये मेरा नॉर्मल टैक्स है, हाँ जी, ये मेरा कितना है नॉर्मल टैक्स है, और ये मेरा एएमटी है, बताओ दोनों में से क्या देना है। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, दोनों में से तुम्हें क्या पे करना होगा, नॉर्मल टैक्स पे करना होगा या एएमटी पे करना होगा, बताओ मैंने क्लास में क्या बताया था जी।
नॉर्मल टैक्स या AMT, whichever is higher. Higher क्या है, नॉर्मल या एएमटी? ऑब्वियस सी बात है एएमटी। और एएमटी की फुल फॉर्म ही क्या है, ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स, कि कम से कम तुम्हें इतना टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा। तो ये वाला ज़्यादा है तो फिर मुझे एएमटी यहाँ पर पे करना है, और जो मैं ज़्यादा पे करूँगा उसका मुझे मिल जाएगा क्रेडिट। अब अगर मैं चेक करूँ क्रेडिट मुझे कितना मिलेगा, एक बार निकालना, three eighty zero eight five minus में two two five four four two five four four three six, क्या रहा है one two five six four nine जी, ठीक है जी। तो one two five six four nine का आपका एएमटी क्रेडिट यहाँ पे निकल के आ रहा है, बस ये पर ध्यान दो, ये इसका आंसर आएगा जी। अब बताओ कोई दिक्कत तो नहीं है जी? बोलो, बोल दो लाने को, कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का, चलो बहुत बढ़िया जी। अब यहाँ पे आ जाओ, अब ये क्वेश्चन है और मैं चाहता हूँ ये क्वेश्चन आप ट्राई करो जी, ये क्वेश्चन आप ट्राई करो। क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है और यहीं पे हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाता है। उसने टोटल इनकम मांगी है, पहले चेक कर लो टोटल इनकम मांगी किसकी है। उसने टोटल इनकम जो मांगी है ना हमसे, वो मांगी है फर्म की। अब टोटल इनकम मांगी है फर्म की, तो आपने मुझे बताना है किसकी टोटल इनकम जो है वो कितनी निकल के आएगी। ये क्वेश्चन तुम्हारे सामने है, उम्मीद करूंगा आप मुझे इसका आंसर देंगे। कहाँ पे है? हम्म, ये क्या हो गया भाई? हाँ जी, अब एक बार चेक करना, ये क्वेश्चन देखो जी। अब एक क्वेश्चन तुम्हारे सामने है और उम्मीद करूंगा आप मुझे इसका आंसर देंगे जी। लो जी, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना बस, बिल्कुल दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो और मुझे आंसर दो। और मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, एक, एक रफ कॉपी लेके बैठो और एक कैलकुलेटर लेके बैठो, अगले हफ्ते तुम्हारे पेपर हैं।
हाँ जी, सबसे पहले बेस बनाओ नेट प्रॉफिट अपना, सबसे पहले बेस बनाओ नेट प्रॉफिट। अच्छा पहले ध्यान रखना, इसमें पहले पता क्या निकालने पड़ेंगे, पहले बुक प्रॉफिट निकालने पड़ेंगे, पहले हमें निकालने पड़ेंगे बुक प्रॉफिट, क्योंकि वो रेमुनरेशन हमें देखनी है। तो एक बार कोशिश करो बुक प्रॉफिट निकालने की, कैसे निकलते थे। चलो इधर देखो ध्यान से, अब मैं तुम्हें निकलवाता हूँ। सबसे पहले बेस क्या बनेगा आपका, ये 130 जो है ये नेट प्रॉफिट बेस बनेगा। अब इसमें आप ये रेमुनरेशन जो है ये जोड़ दोगे। आपको मैंने पहले भी कहा था जो भी रेमुनरेशन माइनस की होती है वो पहले जोड़नी होती है, क्योंकि वही तो हमें निकालनी है। तो जो माइनस की है पहले वो जोड़ दो। फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 20% है। अब सारे बच्चे बोलो अलाउड कितना होता है? अगर मैं बात करूंगा अलाउड कितना होगा बताओ जी, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अलाउड कितना होगा बताओ। हाँ जी, सारे बच्चे फटाफट से बोल दो अलाउड कितना होगा बताओ जी। 12% होगा ना। अब अगर 12% अलाउड है तो आप एक बार खुद चेक करो, ये 20,000 है। अब अगर 20,000, अगर 20% है तो 12% कितना आएगा, 12,000। तो 8,000 पे हमें ये भी ऐड करना पड़ेगा जी। मैं दोबारा बोल दूं, 8,000 पे हमें ये भी ऐड करना पड़ेगा, बस ये पर ध्यान देना, इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद फिर उसने बोला एक्सपेंडिचर जो ये वाले एक्सपेंडिचर में इंक्लूड है 18,000 पे और 12,000 पे जो आपने कैश में पे किए हैं brokerage, single party single day, तो ये 30,000 पे भी हमें ऐड करने पड़ेंगे जी। और बताओ फिर ये डेप्रिसिएशन जो है 20,000 वाला, ठीक है, ये माइन, ये हमें ऐड करना पड़ेगा, और ये 40,000 जो डेप्रिसिएशन है ये करना पड़ेगा माइनस, ठीक है ना। ऐसे तो निकलता है। अरे मेरे को एक बात बताओ यार, तो याद करो पीजीपी का चैप्टर, हमने पीजीपी के चैप्टर में क्या इस तरह से कैलकुलेशन नहीं की थी हमने? आपको मैंने वहां पर ही बुक प्रॉफिट निकालना सिखाया था। एक बार मैं दोबारा बोल रहा हूँ, मैंने यहाँ पर क्या किया है, पहली बात यहाँ पे 20,000 रुपये ऐड कर दिया, रेमुनरेशन आपने ऐड कर दी, इंटरेस्ट 12% तक अलाउड है, मतलब 12% तक डेबिट रहे कोई दिक्कत नहीं है, 12% से ऊपर डेबिट नहीं रहना चाहिए। अब यहाँ पे कितना है 20,000, तो 20 अगर 20 है तो 12 कितना है 12,000, तो 12,000 अलाउड है, 8,000 पे ऐड कर दिए। फिर ये 18,000 पे किए कैश में, तो ये 18,000 पे आपने कैश वाले जोड़ दिए जी। अब आपका बुक प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आ जाएगा जी। अब एक बार चेक करना, यहाँ पे देखो पहले एक्सपेंडिचर नोट अलाउड में कितने हैं, तीस हज़ार तो वो हो गया, आठ हज़ार वो हो गया, अड़तीस हज़ार ही हो गया। फिर रेमुनरेशन डेढ़ लाख ऐड कर दी, माइनस में डेप्रिसिएशन चालीस जोड़ के ट्वेंटी हटाना है तो नेट ट्वेंटी थाउजेंड माइनस हो गया, आपके बुक प्रॉफिट आ गए दो लाख अठानवे हज़ार पे। अब मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर बुक प्रॉफिट मेरे दो लाख अट्ठानवे हज़ार हैं तो पार्टनरशिप फर्म वाले केस में रेमुनरेशन अलाउड कितनी होती थी? तो पहले तीन लाख के बुक प्रॉफिट का नाइन्टी परसेंट और डेढ़ lakh whichever is higher, sorry whichever is, हाँ हाँ विच एवर इज हायर। अब एक बात बताओ, टू लाख नाइन्टी थाउजेंड का नाइन्टी परसेंट, तो अगर मैं अब यहाँ पे टू लाख नाइन्टी थाउजेंड का अगर मैं नाइन्टी परसेंट करूंगा तो दो लाख इकसठ हज़ार आएगा जी। अब कितना आ रहा है, दो लाख इकसठ हज़ार और डेढ़ लाख, तो हायर जो बनेगा वो दो लाख इकसठ हज़ार आएगा जी। तो एक बार चेक करना है यहाँ पर जी। अब देखो यहाँ पे दो इकसठ नाइन्टी दो अट्ठानवे का कितना आ रहा है, सॉरी दो अड़सठ दो सौ आ रहा है जी, दो लाख, अच्छा टू नाइन्टी एट आएगा यहाँ पे, ठीक है ठीक है ठीक है। तो टू नाइन्टी एट का नाइन्टी परसेंट जो बनेगा वो बनेगा दो लाख अड़सठ हज़ार दो सौ रुपये इतना है। और यहाँ पे एक बार चेक करना, यहाँ पे रेमुनरेशन उसने डेबिट कितनी है, डेढ़ लाख, तो सारी की सारी अलाउड है भाई, दो लाख अड़सठ हज़ार दो सौ तक अलाउड है। अब उसने डेबिट कितनी की है, डेढ़ लाख, तो सारी की सारी अलाउड है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब एक बार चेक करो, तो ये पूरी की पूरी डेढ़ लाख अलाउड है, ये डेढ़ लाख माइनस कर दोगे इसमें से तो आपका बिजनेस इनकम आ गई एक लाख अड़तालीस हज़ार, ठीक है। और पार्टनरशिप फर्म है तो तीस परसेंट टैक्स है, तीस परसेंट टैक्स आ गया, चार परसेंट सेस हो गया, तो फाइनल टैक्स लाइबिलिटी जो बनेगी वो ये वाली बनेगी, बस ये पर ध्यान दो, ठीक है जी। ये आपका आंसर निकल के आ रहा है। अब बताओ कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी अजीब लग रहा हो तो बता दो जी, कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का? क्या इसको हम पैक कर सकते हैं जी? ठीक है, चलो अब अगले पॉइंट पर आओ जी। अब यहाँ पे आ जाओ, इलस्ट्रेशन नंबर आ जाओ, इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व। अब एक बार इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व चेक करना बहुत ध्यान से, इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व किसकी है जी? अब इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व के अंदर भी हमें वो एएमटी की कैलकुलेशन जो है वो भी हमें साथ में शो करनी है, बस ये पर ध्यान दो। अब एक बार चेक करो यहाँ पे क्या लिखा है, कह रहा है मिस्टर एक्स, ध्यान से पढ़ना, mister X carrying on the business of operating a warehousing facility for storage of sugar has the total income of अस्सी लाख। टोटल इनकम अस्सी लाख रुपए की है। In computing the total income, इस इनकम को निकालते हुए he had claimed deduction under section thirty five AD. अब मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, वो थर्टी फाइव एडी की डिडक्शन वो क्लेम कर चुका है। अब अगर थर्टी फाइव एडी की वो डिडक्शन क्लेम कर चुका है, मतलब इस अस्सी लाख में ये ऑलरेडी जो सेवेंटी लाख है ये माइनस है। अब गलती से माइनस मत करना, वो कह रहे हैं ये डिडक्शन क्लेम कर चुका है, तो मतलब अस्सी लाख रुपए तुम्हारी टोटल इनकम निकल के आ रही है, बस ये बात ध्यान दो। अब आगे देखो फिर यहाँ पे फिर वो कहना चाह रहा है और इन्वेस्टमेंट सत्तर लाख रुपए की है in the building for operating warehousing facility of sugar. फिर वो कह रहा है compute his tax liability assessment year चौबीस पच्चीस और आपको एएमटी भी निकालना है। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन पहला तो अभी अस्सी लाख रुपए की टोटल इनकम है, इसमें डिडक्शन माइनस की हुई है, तो पहले ऐसा करते हैं अस्सी लाख में नॉर्मल टैक्स निकालते हैं। अब उसने बोला अगर, अगर आपने नॉर्मल स्कीम फॉलो किया वो निकाल लो। तो भाई अगर अस्सी लाख की इनकम है तो एक बार निकालो अस्सी लाख पे कितना टैक्स आएगा, सारे बच्चे फटाफट से बोल दो। अस्सी लाख है तो अस्सी लाख का आप निकालोगे, दस लाख से ऊपर कितने हैं, सत्तर लाख, उसका थर्टी परसेंट प्लस में एक लाख बारह हजार पाँच सौ, तो बाईस लाख, हाँ जी बाईस लाख बारह हजार पाँच सौ ये इसका टैक्स निकल के आ रहा है। अच्छा फिर अस्सी लाख रुपए की इनकम है, क्या पचास लाख से ऊपर है? यस, अगर इनकम पचास लाख से ऊपर है तो सरचार्ज भी लगेगा। कितने परसेंट लगेगा? दस परसेंट, क्योंकि पचास लाख से ऊपर है तो दस परसेंट सरचार्ज, इसमें टेन परसेंट, तो आ गया चौबीस लाख तैतीस हजार सात सौ पचास, और प्लस में चार परसेंट सेस जोड़ दोगे तो फाइनल आंसर आएगा पच्चीस लाख इकतीस हजार रुपए का फाइनल आंसर आपका निकल के आएगा। बस ये बात ध्यान दो। पहले मेरे को बताओ यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है? सो लो पहले, सो नहीं आराम सो लो, कोई बात नहीं। पेपर तो यार, पेपर का क्या है, पेपर तो हर छह महीने बाद आते हैं, पेपर कोई खास बात थोड़ा है, पेपर तो हर छह महीने बाद आने ही, अगला दिसंबर एग्जाम आने वाला है, अभी तो जून चल रहा है, तुम्हारी नींद ही पूरी नहीं हो रही अभी। तुम्हें भाई साहब तुम्हें ना फील चाहिए, फील यार गाबा सर ना लाइव बैठे हो भाई तब आएगा मजा तो। अरे मेरे बेटे पेपर तो तुम्हें वहां जाके खुद लिखना पड़ेगा, और इस टाइम ये मत देखो लाइव रिकॉर्डेड, इस टाइम देखो भाई साहब मुझे क्लास देखनी है, मेरे को अपने से मतलब है। इधर सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं। तो मैं दोबारा बोल रहा हूं, यहाँ पे क्या अस्सी लाख की इनकम है, आपने टैक्स निकाला, उसमें आपने दस परसेंट सरचार्ज जोड़ा, फिर चार परसेंट सेस जोड़ा, तो पच्चीस लाख इकतीस हजार रुपये अगर आप चेक करोगे, देखो ये आंसर निकल के आ रहा है। अच्छा ये क्या आ रहा है नॉर्मल, अब हमें निकालना है एएमटी। अब अगर मान लो एएमटी मुझे निकालना है तो नॉर्मल इनकम कितनी थी, नॉर्मल इनकम थी अस्सी लाख, उसमें क्या करोगे थर्टी फाइव एडी की डिडक्शन जोड़ दोगे, सत्तर लाख जोड़ दिया, फिर माइनस डेप्रिसिएशन, अब बिल्डिंग है, बिल्डिंग पर टेन परसेंट रेट है, सात लाख माइनस कर दिया, तो वन फोर्टी थ्री लाख जो है वो एएमटी आ गया। अब अगर ये वन फोर्टी थ्री लाख है तो इस पे एटीन पॉइंट फाइव परसेंट जो है वो आपका रेट एप्लीकेबल है। तो एक बार चेक करना, वन थर्टी का एटीन पॉइंट फाइव परसेंट कितना आ रहा है, ट्वेंटी फोर, वन फोर्टी थ्री का एटीन पॉइंट फाइव परसेंट तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर सिक्स ये निकल के आ गया। अब इसमें सरचार्ज एप्लीकेबल करोगे, क्यों? क्योंकि इनकम जो है वो एक करोड़ से ऊपर है, तो पंद्रह परसेंट सरचार्ज हो गया, ये पंद्रह हो गया, ये टैक्स हो गया, इसमें चार परसेंट सेस जोड़ दोगे, फाइनल आंसर जो है वो ये निकल के आ रहा है। बस ये पर ध्यान दो। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है वो बता दो। कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी अजीब लग रहा हो बताओ जी।
कोई दिक्कत तो नहीं है? हेलो भाई साहब, ओए आ रहा है कुछ कॉन्फिडेंस, आ रहा है ना कुछ कॉन्फिडेंस? और मैं बता रहा हूँ ये ऑलमोस्ट हमारा लास्ट सेशन है। एक बच्चों ने कहा था सर दिसंबर वाला पेपर भी करा दो, तो वैसे मैंने दिसंबर वाला पेपर देखा था, कुछ उसके अंदर खास है नहीं है, बट अगर आप मेरे को बोल रहे हैं तो देखो मैं नहीं चाहता कि आपके दिल में ये रह जाए दिसंबर वाला पेपर भी करवा देते, क्योंकि उसके अंदर से बनना कुछ नहीं है इस बार, क्योंकि जो ऑलरेडी लास्ट अटैम्प्ट के अंदर बना वो सेम क्वेश्चन तो नहीं बनेगा, बट फिर भी तुम्हें सेटिस्फेक्शन हो जाएगी क्योंकि gst वाला हम कंप्लीट कर चुके हैं gst वाली क्लास में, तो मैं Income Tax वाला भी कंप्लीट करवा दूंगा और कोशिश करूंगा जो मैं कह रहा हूँ ना कल शाम को मुझे एक सेशन लेना है कि जिसमें Income Tax और gst के मिक्स क्वेश्चन होंगे, तो उसके अंदर मैं वो दिसंबर वाला पेपर ही उठा लूंगा। उसके अंदर मैं क्या करूंगा, दिसंबर वाला पेपर ही उठा लूंगा, ताकि तुम्हारा दिसंबर वाला पेपर भी साथ में खत्म हो जाए और तुम्हें ये रहे कि हाँ दिसंबर 23 में जो एग्जाम बना था वो हम सारा कंप्लीट करके जा रहे हैं, अगर एक आधा क्वेश्चन मैच हो गया तो हम करके आ सकते हैं जी, ठीक है ना। तो कल ऐसा करूंगा दिसंबर वाला पेपर उठा लूंगा कल शाम को और साथ में gst के कुछ क्वेश्चन उठा लूंगा जी, कुछ इस तरह से प्लान हम कर लेंगे। तो कल हम सेशन रख लेते हैं, ठीक है। बट कल की टाइमिंग जो होगी आप ये मान के चलो कल की टाइमिंग अप्रोक्सीमेट आपकी 7 या 8 बजे के अराउंड ही होगी, क्योंकि मेरे को होम टाउन निकलना है तो मैं थोड़ा शाम को लेट ही वापस आऊँगा, क्योंकि चार साढ़े चार घंटे मेरे को आने में लगते हैं। तो मैं एक बार TELEGRAM पे टाइमिंग डाल दूंगा, कोशिश है कि कल मेरी शाम को वही 7-8 बजे के अराउंड मेरी क्लास होगी, उससे पहले तो मुश्किल है, ठीक है ना, उससे पहले मुश्किल है, ठीक है। चलो अच्छा अब एक बात मेरे को बताओ, अब इसने बोला यहाँ पर अगर आपने 115 BAC लिया तो क्या होगा। अब बताओ अगर 115 BAC ली है तो क्या 115 BAC वालों पर एएमटी एप्लीकेबल होता है? नहीं, क्योंकि 115 BAC पर तो एएमटी तो है नहीं, नॉर्मल टैक्स लगेगा बस। अब इ-, इनकम कितनी है, 80 लाख। अब 80 लाख पे निकालो नॉर्मल टैक्स कितना आएगा जी, तो 80 लाख इनकम है तो 15 लाख से ऊपर कितने हैं, 65 लाख, उसका 30% प्लस में 1.5 लाख, तो 21 लाख रुपए की इनकम तुम्हारी बनेगी यहाँ पे जी। अब 21 लाख रुपए की इनकम है, 10% यहाँ पे सरचार्ज होगा मेरे ख्याल से, एक बार चेक करना, देखो यहाँ पे 21 लाख की इनकम है और 10% सरचार्ज है, तो इन दोनों को जोड़ के आपका निकल जाएगा 24.024 सरचार्ज जोड़ने के बाद। और यहाँ पर एएमटी एप्लीकेबल होता ही नहीं अगर आपने 115 BAC लिया, ये बात ध्यान दो जी। तो ये क्वेश्चन की भी मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन बन सकता है, बस ये बात ध्यान दो जी। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है जी? पक्का पक्का? चलो अब अगले पॉइंट पर आ जाओ जी। अब ये वाला पॉइंट हमारा खत्म हो गया। अब यहाँ पर आ रहा है टैक्स इंसिडेंस ऑन कंपनी। अब यहाँ पे बस कुछ नहीं है, एक क्वेश्चन है आपका मैट का, ये हमें डिस्कस करना है बुक प्रॉफिट वाला, इसको मैं भी डिस्कस कराऊंगा 5-7 मिनट के बाद, ठीक है। उससे पहले एक क्वेश्चन और आपका है, ये भी आपका मैट का ही है, कितना क्रेडिट मिलेगा और कितना क्रेडिट नहीं मिलेगा, ये रहा आपके सामने जी, ये वाला क्वेश्चन जी, ठीक है। ये भी क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम के अंदर बन सकता है, ध्यान रखना, ये भी क्वेश्चन जो है तुम्हारे एग्जाम के अंदर बन सकता है, बस ये बात ध्यान दो जी। अब याद है आपको, अ, नॉर्मल टैक्स और मैट वाले केस में क्या था? पहली बात तो मैट किस पर लगेगा? कंपनी पर लगेगा, मैट इंडिविजुअल पे नहीं लगेगा। और चांसेस, मैं ये नहीं कह रहा इसमें से क्वेश्चन बन नहीं सकता, बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं, तभी मैंने इसमें दो क्वेश्चन एक्सपेक्टेड मार्क किए हुए हैं जी, ठीक है ना। बट मेनली हमारे एग्जाम में जो फोकस रहेगा वो इंडिविजुअल की टैक्सेशन पे रहेगा जी। अब सुनो ध्यान से, मैट वाले केस में क्या कहा था मैं, मैंने कि मैट जो है वो कंपनी पर एप्लीकेबल होता है, और याद है मैट लगता किसका है? बुक प्रॉफिट का लगता है जी। अब बुक प्रॉफिट को निकालने का ना एक तरीका होता है, उसमें कुछ चीज़ें ऐड होती हैं, कुछ चीज़ें माइनस होती हैं, और जो भी चीज़ें ऐड और माइनस होती हैं वो फिक्स होती हैं। और बुक प्रॉफिट का मतलब होता है profit as per companies act, profit as per income tax नहीं, क्योंकि बुक प्रॉफिट का मतलब ही क्या है, याद करो मैंने आपको मैट का लॉजिक बताया था कि मुकेश अंबानी, धीरूभाई अंबानी, इन सबके लिए गवर्नमेंट स्पेशली मैट लेकर आई, क्योंकि धीरूभाई अंबानी बहुत बड़े लेवल की प्लानिंग करते थे। उन सारी प्लानिंग को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, मैट का जन्म दिया, और मैट लगेगा बुक प्रॉफिट पर, और बुक प्रॉफिट का मतलब होता है profit as per companies act. तो जो भी तुम्हारे बुक प्रॉफिट होते हैं उसका eighteen point, sorry, fifteen percent government कहती है मैट एप्लीकेबल हो जाते हैं, पंद्रह परसेंट, मतलब एएमटी 18.5% है। अगर मैट की बात करूंगा तो मैट एप्लीकेबल जो होगा वो एप्लीकेबल होगा 15%। और अगर कोई company international financial service centre में लोकेट करती है तो उस पर मैट एप्लीकेबल होगा 9% के रेट से, बस ये पर ध्यान दो जी, ठीक है जी, यहां तक क्लियर है। अब एक बार चेक करो, फिर एक बात मैं और बताऊं, अब हमें गवर्नमेंट को देना क्या होता है, नॉर्मल टैक्स और MAT, which ever is higher. अगर नॉर्मल टैक्स ज़्यादा है कोई दिक्कत नहीं है, अगर मैट ज़्यादा है और मुझे मैट देना पड़ रहा है, मेरे दिल में दर्द होगा, उसका इलाज क्या होगा, गवर्नमेंट मुझे क्या देगी, मैट क्रेडिट। यूज कब करूंगा, जिस साल में नॉर्मल ज्यादा होगा। कितने साल तक, 15 साल तक मैट क्रेडिट हम कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। ये सारी बातें हमने पहले क्लास में डिस्कस की हुई हैं और रिवीजन क्लास के अंदर भी डिस्कस की हुई हैं जी। अब एक बार यहाँ पे आना जी, तो देखो यहाँ पे टेबल यहाँ पे आपको दे रखी है, पहला ईयर 14-15, नॉर्मल टैक्स 100 है और मैट 300 है। बताओ क्या देना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है मैट कम से कम 300 ये देने पड़ेंगे, और आईटीसी मतलब क्रेडिट कितना मिल जाएगा, 200 रुपये का आपको मिल गया क्रेडिट। फिर अगली बार ये 120 है, ये 90 है, देना क्या पड़ेगा 120, बट 120 में से 200 लेने हैं तो आप 30 रुपये माइनस कर लोगे, बैलेंस आपको 70 देने पड़ेंगे, बस ये पर ध्यान दो जी। अब बच्चा ये बात कह रहा है सर यहाँ 30 माइनस क्यों किए, भाई अगर मान लो मेरे को 120 देने हैं तो मैं सारे यूज़ कर लेता हूँ, ना जी ना, एक बात मेरे को बताओ, अगर आप सारे यूज़ कर लोगे तो लाइबिलिटी हो गई जीरो, बट कम से कम 90 तो पे करनी ही है। याद करो मैंने क्लास के अंदर भी कहा था कि क्रेडिट तुम जो यूज करोगे ना मैट को देखने के बाद करोगे, मतलब मैट से कम अमाउंट तो पे कर ही नहीं सकते।
वो तो कम से कम देना ही है। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, भैया 200 में से हम सिर्फ 30 यूज कर पाएंगे। रीजन, क्योंकि अगर हमने सारा यूज कर लिया तो मैट से कम बनेगा, वो तो पॉसिबल ही है, कम से कम मैट तो पे करना ही है, बस ये पर ध्यान दो। अब अगले पॉइंट पर हम 150, 110, क्या पे करना है 150। अगेन लेने 170 है बट यूज कर पाऊंगा 40, उसके ऊपर यूज कर ही नहीं पाऊंगा। रीजन क्योंकि कम से कम मुझे मैट तो पे करना ही है, ठीक है ना, कम से कम मुझे मैट पे करना ही है। और यहाँ पे अब मेरा क्रेडिट कितना बच गया 130, मेरा बैलेंस अभी बचा हुआ है। अगले पॉइंट पर आओ, अब ये 180 और 200 क्या पे करना है 200, ठीक है ना। अब कितना क्रेडिट मिल गया, 20 रुपए का और मिल गया, तो 130 पहले था क्रेडिट और यहाँ पर कितना हो गया 150 का क्रेडिट हो गया, ठीक है ना। क्रेडिट कितने का हो गया 150 का, यहाँ पे क्रेडिट निकल के आ गया। अब अगले पॉइंट पर आओ, ये नॉर्मल 200, ये 190, कितना पे करना है 200 रुपये, फायदा कितने का हो गया 10 रुपये, तो 10 रुपये का मुझे क्या मिल गया यहाँ पे दस सौ, हाँ दस रुपये की मेरी लाइबिलिटी, इसको मैं यहाँ पे यूज कर लूंगा और बैलेंस मेरा बचेगा 140, बस ये पर ध्यान दो, ठीक है। अगले पॉइंट पर ये 300, ये 280 देना क्या है 300, अब 300 देना है मुझे, गवर्नमेंट से लेने कितने हैं, वैसे लेने हैं 140, बट यूज कितने कर पाऊंगा 20, तो यहाँ पर बस आप 20 यूज करके बैलेंस बचेगा आपका 120 आईटीसी। फिर अगले वाले पॉइंट पर आओ जी, अब यहाँ पे 250, यहाँ कितना है 230, देना कितना है 250। अब अगेन यहाँ पर लेने 120 है, यूज कितने कर पाऊंगा 20, तो बैलेंस आपका 100। फिर यहाँ पे 225, 175, अब यहाँ पे देना कितना है आपको 225, अब यहाँ पे 225 अगर देना है तो 50 रुपये आप यूज कर पाओगे, बैलेंस 50 बैलेंस बचाएंगे। फिर 250 और 240 क्या देना पड़ेगा आपको 250, कितनी लाइबिलिटी है 10, यहां से यूज कर लोगे 40 बच गया। फिर 275, 270 कितना देना है 275, कितने ज्यादा है 5, यहां से यूज कर लोगे 35 बच गया। फिर 350 और 315, यहाँ पे आपका 350 आया है तो आपको 35 रुपए यहाँ पे यूज करने हैं, लाइबिलिटी बनेगी नील। तो ये भी क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम के अंदर बन सकता है, बस ये पर ध्यान दो। तो मैं दोबारा कह रहा हूं, ये वाला क्वेश्चन भी तुम्हारे एग्जाम के अंदर बनने की 100% उम्मीद है, ये बात ध्यान देना, 100% तुम्हारे एग्जाम के अंदर बनने की ये उम्मीद है। इसके अंदर तुम ये नहीं कह सकते सर ये बनेगा या नहीं बनेगा जी, ठीक है ना। तो बस ये क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन मुझे पूरी उम्मीद लग रही है जी, ठीक है जी, डन। क्या इसको लॉक कर सकते हैं जी? ठीक है, चलो अब अगले पॉइंट पर आओ जी, अब अगले पॉइंट पर आओ, अब अगले पॉइंट पर आओ। अगला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आ रहा है बाय बैक वाला जी, ठीक है जी। अगला हमारा क्वेश्चन क्या निकल के आ रहा है, बाय बैक वाला यहाँ पे क्वेश्चन निकल के आ रहा है। एक बार चेक करो, पहले बताओ बाय बैक वाले केस में क्या करते थे, याद है बाय बैक की टैक्सेशन? एक बार चेक करो, अगर नेट सही चल रहा है तो यहीं से मैं लाइव कर देता हूँ, इतना मतलब पहले वाला रिकॉर्डेड देख लेंगे और यहाँ से वो लाइव देख लेंगे। नेट की स्पीड ही मरी हुई आ रही है, पता नहीं क्या चक्कर है।
अब तो सही आ रही है उसे, ये तो सही आ रही है। देखते हैं अगर सही आ रही है तो अभी लाइव कर देता हूँ। अगले वाला पोर्शन कम से कम लाइव देख लेंगे बच्चे। लग नहीं रहा मेरे को, नहीं आ रही। कम से कम 80-90 डिग्री स्पीड होनी चाहिए। चलो अपलोडिंग स्पीड तो आ रही है। ऐसा करता हूँ एक बार करके देखता हूँ, ठीक है। अगर चल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर दोबारा से। मेरे को लग नहीं रहा स्पीड आ रही है, चल ही नहीं रहा। एक मिनट रुको जी, नहीं आ रही भाई साहब स्पीड। चलो कोई बात नहीं, अब रिकॉर्डिंग देख लेना यार फिर अब, ठीक है। वो फिर अटक रहा है बीच में, छोड़ो।
इसको रिकॉर्डिंग देख लेना, ठीक है। चलो आ जाओ, तो अब अगले पॉइंट पर आओ जी, अब अगले पॉइंट पर आओ। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन, हाँ बायबैक की बात कर रहा था मैं। अब बायबैक का मतलब बताओ, बायबैक का मतलब क्या होता है जी? याद करो मैंने बायबैक के अंदर कहा था, बायबैक में क्या होता है कि कंपनी अपने शेयर बायबैक करती है। अच्छा, अगर कंपनी अपने शेयर बायबैक करेगी तो वो कम प्राइस पर बायबैक करेगी, ज़्यादा प्राइस पर करेगी? ऑब्वियस बात है, ज़्यादा ज़्यादा प्राइस पर करेगी। अब जब भी कंपनी ज़्यादा प्राइस पर अपने शेयर को बायबैक करेगी तो उस केस में क्या होगा, फायदा होगा। अब उस फायदे पर टैक्स होगा। और याद करो बायबैक पे टैक्सेबिलिटी क्या होती है, बायबैक पे टैक्सेबिलिटी क्या है? अगर आपको याद आ रहा हो, बायबैक की टैक्सेबिलिटी जो है तो 20% तो आपका रेट होता है, फिर सरचार्ज होगा, फिर सेस होगा, तो 23 पॉइंट, मेरे को याद आ रहा है 23.296% बायबैक पर रेट है टैक्सेशन का। मतलब जो भी तुम्हारे डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम है, भाई डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम का मतलब क्या है कि कंपनी मुझे बायबैक पे प्राइस कितना दे रही है और मैंने कितना पे किया था, तो मुझे फायदा कितना हो रहा है, उस फायदे पर गवर्नमेंट कह रही है 23.296% से आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। बस ये बात ध्यान दो। अब एक बार चेक करो, अब यहाँ पे एबीसी डोमेस्टिक कंपनी है, परचेज ऑन अनलिस्टेड शेयर। अब 14 अक्टूबर 2023 है, कंसिडरेशन जो है वो कितने हैं, 50 lakh, which was paid on the very on the very same day the amount received by company 2 year ago for the issue of such share 27 lakh. अब बताओ 27 लाख मिले थे कंपनी को और अब कंपनी कितने पे कर रही है, 50 लाख, तो डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम कितनी होगी, आई थिंक 23 लाख रुपए की इनकम हो गई। अब अगर 23 लाख रुपए की इनकम है तो 23 लाख रुपए का 23.296% तो 5,35,810 रुपए का मेरे, मेरे अकॉर्डिंग टैक्स बनेगा। 5,35,000 देखो 810 रुपए का ये टैक्स बनेगा जी आपका, ये टैक्स आपका यहाँ पे निकल गएगा 5,35,810 रुपए का टैक्स आएगा जी। फिर उसमें उसने क्या बोला है, अब वो कह रहा था tax on buyback was deposit by the company to the credit of the central government 27 फरवरी 24 को। अब नॉर्मली जो है विद इन विद इन 14 डेज हमें जमा करवाना पड़ता है, नहीं तो फिर इंटरेस्ट एप्लीकेबल होगा। अब एक बार यहाँ पे चेक करोगे, the tax has to be deposit credit central government within 14 days of the payment of buyback concession, that is before 28 October. फिर however the tax was deposit by 27 फरवरी, तो एंड हेंस 4 महीने का इंटरेस्ट एप्लीकेबल होगा 1% के रेट से। अब अगर मैं इसमें 1% और मल्टीप्लाई 4 करूं तो यहाँ पे इक्कीस हजार चार सौ बत्तीस रुपए का जो है वो इंटरेस्ट एप्लीकेबल हो जाएगा। आपको मैं बताता हूँ, पाँच लाख पैंतीस हजार आठ दस रुपये, इसका 1% और मल्टीप्लाई 4 महीने कर दोगे तो आपका ये अमाउंट निकल जाएगा। गलती से 4 बड़े 12 मत कर देना, क्योंकि 1% पर मंथ का इंटरेस्ट है, पर एनम नहीं है। तो मल्टीप्लाई 4 बाई 12 में करोगे, मल्टीप्लाई 4, क्योंकि मंथ है, मंथ को मंथ से मल्टीप्लाई करोगे, बस ये बात ध्यान दो। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है?
क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का? तो ये बायबैक वाला क्वेश्चन भी इस बार एग्जाम के अंदर बनने की पूरी उम्मीद है, बस ये बात ध्यान दो। एक बार मैं दोबारा बोलूंगा मैंने क्या किया। कंपनी बायबैक पर दे दिया 50 लाख, पे किए थे हमने यहाँ पे अपना 27 लाख रुपए, आई थिंक, सॉरी अपना 27 लाख, हाँ। फिर बैलेंस हो गया 23 लाख, 23 लाख इनकम है, उस इनकम पे टैक्स लगेगा 23.296% से। ये हो गया टैक्स, प्लस में 4% सेस आपने सब कुछ इसके अंदर जोड़ा हुआ है। फिर इंटरेस्ट, अब पेमेंट करनी थी आपको विद इन 14 डेज, मतलब यहाँ से 28 अक्टूबर पेमेंट की आपने, यहाँ पे पेमेंट की आपने 27 फरवरी को, तो 4 महीने के बाद पेमेंट की है, तो 4 महीने का रेट ऑफ इंटरेस्ट एप्लीकेबल हो जाएगा, गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है। डन, कोई दिक्कत तो नहीं है? चलो अब अगले पॉइंट पर आओ जी। अब अगला क्वेश्चन जो हमारा आ रहा है ये आ रहा है इलस्ट्रेशन नंबर 7। अब ये इलस्ट्रेशन नंबर 7 है क्या, वो सुनो जी। एक बात मेरे को बताओ, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, आज क्या तुम FACEBOOK पर ऐड देखते हो? FACEBOOK पर ऐड आती है? FACEBOOK पर ऐड आती है? FACEBOOK पर बिल्कुल आती है। INSTAGRAM पे आती है? बिल्कुल आती है। TWITTER पे, TWITTER पे आती है, FACEBOOK पर भी आती है, इंस्टा पर भी आती है, TWITTER पर भी आती है। ओके, मतलब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आपने देखा होगा नॉर्मली ऐड आती है। अच्छा, अब जो ये ऐड आ रही है, ये जिस पे ऐड आ रही है, FACEBOOK हो गया, INSTAGRAM हो गया, गूगल हो गया, ये सारे प्लेटफॉर्म किसके हैं? ये सारे प्लेटफॉर्म जो है ये आउटसाइड इंडिया उन लोगों के हैं। अब होता पता क्या था, होता क्या था, इनके प्लेटफॉर्म पे ऐड चलती थी, ये खाते थे पैसा और बाद में इंडिया में टैक्स पे करते नहीं थे। बड़ी दिक्कत वाली बात है, क्योंकि पैसा बाहर चला गया, फिर बाहर से इंडिया में आने में दिक्कत होती है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, Income Tax में कॉन्सेप्ट इंसर्ट किया, दैट इज इक्वलाइजेशन लेवी। और आपको जान के हैरानी होगी, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये काम कर रहे हैं जिनकी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में नहीं है। जैसे FACEBOOK, अब ये तो, ये तो अब जाके हुई है, मैं आपको बता रहा हूँ सर, जब से थोड़ा सा मतलब गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्टनेस की है, आपको पता होगा, आपको मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, मार्केट में इस टाइम सीएस की वैल्यू बढ़ने वाली है सर, क्योंकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे गवर्नमेंट बहुत ध्यान दे रही है। जब गवर्नमेंट ने चेक किया कि इन कंपनी मतलब काम तो कर रही है, बहुत मोटा पैसा कूट रही है, बट इनके परमानेंट ऑफिस इंडिया में है ही नहीं है। अब अगर परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में नहीं है तो फिर टैक्स लेने में और दिक्कत आ रही है। तो फाइनली गवर्नमेंट ने क्या किया, एक कॉन्सेप्ट बना दिया equalisation levy. Equalisation levy is nutshell just like a TDS. ये एक तरह का टीडीएस है। क्या इसमें कि जब भी तुम ऐड करवाओगे उस ऐड का जो पैसा पे करोगे तो पेमेंट के टाइम पे तुम टीडीएस काट लेना, बस ये ध्यान दो। अगर और अगर तुम टीडीएस नहीं काटोगे 100% खर्चा डिसअलाउड है। बट टीडीएस को नाम क्या दे दिया, इक्वलाइजेशन लेवी, और रेट जो है वो 6% है, बस ये पर ध्यान दो। एक बार मैं दोबारा बोलूंगा, एक बार फिर बोलूंगा, एक बार फिर बोलूंगा। आज अगर गूगल है, जोमैटो, गूगल कह रहा हूं, गूगल है, हाँ गूगल हो गया, यूट्यूब हो गया, INSTAGRAM हो गया, FACEBOOK हो गया, इन सब पे ऐड आ रही है।
ये सारे प्लेटफॉर्म जो हैं ये इंडिया के नहीं हैं, इंडिया से बाहर वालों के हैं। और जब इन पे ऐड चलती है हमें इनको पैसा देना होता है, और पहले हम ऐसे ही करते थे, बट बाहर से इंडिया में टैक्स लाने में दिक्कत होती थी, और उनकी कोई परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट भी इंडिया में नहीं है जिनसे हम रिकवरी कर सकते हैं जी। तो फाइनली गवर्नमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट ने कहा देखो जी अगर तुम एड वैड करवा रहे हो इन कंपनी से और ये कंपनी बाहर की है, जब तुम पेमेंट करोगे तो पेमेंट के टाइम पे तुम्हें टीडीएस काट के हमें जमा करवाना होगा, और अगर तुम टीडीएस काट के हमें जमा नहीं कराओगे तो ये 100% खर्चा जो तुम पे कर रहे हो डिसअलाउड कर देंगे। अब टीडीएस को रिप्लेस कर दो किससे, इक्वलाइजेशन लेवी से, बस ये पर ध्यान दो। बट हाँ, अगर तुम्हारी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में है तो फिर यहाँ पर गवर्नमेंट कहती है उस केस में इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल ही नहीं होगा, फिर टीडीएस कटेगा एक्चुअल में 195 में। भाई अगर इक्वलाइजेशन लेवी की बात हो रही है वो तब लगेगा अगर कोई परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में नहीं है, जैसे पहले वाले केस में। अब यहाँ पे उसने बोला परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में नहीं है तो यहाँ पे इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट लगेगा, पेमेंट के टाइम पे 6% काटना पड़ेगा। बट अगर अगले वाले की बात करूंगा उसमें एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में है, उसमें इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा, उसमें नॉर्मल टीडीएस की बातें एप्लीकेबल होंगी सेक्शन नंबर 195 में, क्योंकि फॉरेन कंपनी है टीडीएस कटेगा, उसके बाद ही वो खर्चा तुम्हें अलाउड होगा, नहीं तो अलाउड ही नहीं होगा। बस ये पर ध्यान दो। अब यहाँ पे एक बार चेक करो, देखो बिल्कुल ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन है DEF limited is in the business of manufacture and sale of formal apparel, फिर and in order to expand its foot footprint globally, मतलब सारी जगह पे उसको अपने पैर पसारने हैं, has launch a massive online campaign for the purpose of online advertisement, it utilise the service of GHI। उसने सर्विस ली जीएचआई लिमिटेड की और बेस्ड ऑन सिंगापुर, वो सिंगापुर के अंदर है। अब देखो यहां से पैसे बाहर जाएंगे, during financial year DEF paid किया कंसीडरेशन 20 लाख रुपए का डीएचआई को, तो गवर्नमेंट ने कहा भाई 20 लाख रुपए की पेमेंट कर दे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बट 6% इक्वलाइजेशन तुझे लेवी रखनी पड़ेगी तब तू पेमेंट करेगा, नहीं तो 20 लाख रुपए तेरे हाथ में अलाउड ही नहीं होंगे। बस ये बात ध्यान दो। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, आपको 6% डिडक्ट करना पड़ेगा 1,20,000 पे। अगर आप डिडक्ट करके जमा करवा दोगे मतलब अगले महीने की 7 तारीख को, तो फिर ये खर्चा जो होगा अलाउड होगा, नहीं तो 100% खर्चा डिसअलाउड है। बस ये बात ध्यान दो। और अगर मान लो इसी की परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में है तो इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट जो है वो वहां पे अट्रैक्ट ही नहीं होगा, पर वहां पे टीडीएस काटना पड़ेगा 195 में। और अगर टीडीएस टाइमली नहीं काटोगे तो 100% खर्चा तुम्हारे हाथ में डिसअलाउड हो जाएगा। बस ये बात ध्यान दो। अब ये वाला क्वेश्चन ना तुम्हारे जो मॉड्यूल के पीछे मॉक टेस्ट है, मॉडल टेस्ट पेपर, उसके अंदर भी दे रखा है, और इतना गिरा हुआ क्वेश्चन, इतना गिरा हुआ सिंपल, जो भी आज तुम ऐड देखते हो उनकी पेमेंट जो करते हो पेमेंट जाती है बाहर। अगर उनकी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में है तो टीडीएस काटना पड़ेगा, इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। अगर टीडीएस काट के मैं रिटर्न की फाइल करने की ड्यू डेट या उससे पहले जमा नहीं कराऊंगा तो सारा का सारा खर्चा मेरे हाथ में डिसअलाउड है।
और अगर उसकी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंडिया में नहीं है, अगर नहीं है तो फिर वहां पे लगेगा इक्वलाइजेशन लेवी वाला कॉन्सेप्ट, और 6% की होगी डिडक्शन, और अगर नहीं करोगे तो खर्चा कोई भी तुम्हें अलाउड नहीं होगा, ये गवर्नमेंट यहाँ पे कहना चाह रही है। ठीक है जी। अब आ जाओ अगले पॉइंट पर आओ, अब आ जाओ अगले पॉइंट पर, प्रोसीजरल। अब यहाँ पे हमारी बातें होंगी एडवांस टैक्स की जी। एक क्वेश्चन एडवांस टैक्स का हमारा ये वाला है और एक क्वेश्चन हमारा एडवांस टैक्स का ये वाला है, और देन आई थिंक हमारी सारी की सारी बातें फिनिश। तो वैसे कहने को 50 क्वेश्चन मैं बोलता हूँ कि तुम, तुम्हें थोड़ा घबराहट ना हो, बट अगर तुम चेक करोगे मैंने 50 प्लस 20 लिखा है, अप्रोक्सीमेट 70 क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं बिल्कुल। और मैं उम्मीद करता हूँ कि 70 में से कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन तुम्हें तुम्हारे एग्जाम के अंदर देखने को मिलने चाहिए और तुम्हें याद आएगा ये वाले सेशन कि हाँ गाबा सर ने बात बिल्कुल सही बोली थी। और बेटे आज मेरी लास्ट वीडियो है, देख लो, एक काम तो कर सकते हो, कमेंट तो कर सकते हो आज, क्या करोगे बच्चा बाद में इन वीडियोस को देखे, उसको कमेंट पढ़ के ये फील आए कि जो हमने इन सेशंस में की है उससे हमारा कॉन्फिडेंस बहुत बिल्डअप हुआ है। और फाइनली ऑलमोस्ट Income Tax की आज हमारी लास्ट ही क्लास है, ठीक है ना। तो Income Tax की ऑलमोस्ट आज हमारी लास्ट ही क्लास है। उसके बाद तो हमारा Income Tax का मतलब क्वेश्चन तो हमारे सारे खत्म हो जाएंगे, बस एक दिसंबर वाला पेपर बचेगा जो मैंने तुम्हें बोल दिया कि मैं 25 तारीख को करवा दूंगा जी, ठीक है। या अगर आज भी, आज मेरे को शाम को निकलना है घर, तो उससे पहले अगर नेट सही हो गया, क्योंकि मेरी 11 से 1 क्लास है, अगर एक, एक से 3 के बीच में भी अगर नेट सही हो गया तो मैं आज ही करवा दूंगा, फिर कोई दिक्कत ही नहीं है जी। बट अगर नहीं हुआ तो फिर हम कल शाम को ही डिस्कस कर पाएंगे, बस ये बात ध्यान देना जी, ठीक है जी। चलो अब एक बार आओ जी, फटाफट से आओ। अब एडवांस टैक्स वाला केस क्या है जी, आ जाओ यहाँ पे आओ जी। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वो कह रहे हैं calculate the advance tax payable. क्या बताना है? एडवांस टैक्स पेबल बताना है, एडवांस टैक्स पेबल। ये लो, आओगे? हाँ मेरा बच्चा लखा ले, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे एडवांस टैक्स निकालना है by mister Arun, oh my god Arun sir, for from the following estimated income दे रखी है फॉर द प्रीवियस ईयर 23-24। अब ध्यान रखना बिजनेस की इनकम 475, हाउस प्रॉपर्टी का रेंट 36,000 पर मंथ, म्यूनिसिपल टैक्स 27,000, विनिंग फ्रॉम गेम्स गेम 70, और ये नेट ऑफ टीडीएस है। तो अगर नेट ऑफ टीडीएस है तो 70,000 डिवाइड बाय 70 मल्टीप्लाई 100, तो 7 लाख रुपए की ये इनकम हो गई। फिर एलआईसी आपकी हिमसेल्फ की है, सम एश्योर्ड 5 लाख है और प्रीमियम जो है वो 30,000 है। अब सम एश्योर्ड का 10% कितना बनेगा? 50,000, प्रीमियम कितना है? 30, तो फिर अलाउड होगा 30 ही होगा जी। अब यहाँ पे आ जाओ, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अब बिजनेस की इनकम 475, बिजनेस की इनकम कितनी है 475। रेंट मिला आपको 36,000 पर मंथ। अब चेक करना, 36,000 पर मंथ मल्टीप्लाई 12, ये हो गया 4,32,000, माइनस में म्यूनिसिपल टैक्स, तो माइनस में 27,000 करोगे तो आ गया 4,05,000, माइनस में 30% की स्टैंडर्ड डिडक्शन, तो ये आएगा 2,83,500 रुपये की आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आएगी। ठीक है जी। अब एक बार चेक करना यहाँ पे, पहला ये आपका, ये आपका दो, देखो दो तिरासी पाँच सौ, फिर बिजनेस की इनकम 475 दे रखी है, और लॉटरी याद आ गया 1 लाख गेम्स वाली, ग्रोस करने के बाद 1 लाख ही है, तो 8,58,500 ये तुम्हारी ग्रोस टोटल इनकम आ रही है एस्टिमेटेड, ये कोई एक्चुअल इनकम नहीं है, एस्टिमेटेड है। और डिडक्शन जो मिलेगी एटीसी की 30,000 मिलेगी, तो टोटल इनकम आ रही है 8,28,500। अब इस पे निकालते हैं टैक्स। उसने मुझसे पूछा क्या है, उसने क्वेश्चन में कुछ नहीं कहा कि स्कीम कौन सी ली है बताओ। अब वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो लेनी चाहिए डिफॉल्ट स्कीम 115 बीएससी वाली, बट अगेन मैं कह रहा हूँ ये मॉड्यूल तुम्हारा पुराने का मतलब इन्होंने पुराने मॉड्यूल से ही क्वेश्चन कॉपी किए हैं, उस टाइम पर वो डिफॉल्ट स्कीम होती नहीं थी, तो मेरे अकॉर्डिंग जो उन्होंने किया होगा वो 2.5 लाख के बेस पे किया होगा। अगर मैं निकालता हूँ मेरे अकॉर्डिंग, हाँ देखो इन्होंने 2.5 लाख के बेस पे की है। इन्होंने क्या किया है, वो नॉर्मल स्कीम फॉलो की है, रेगुलर स्कीम फॉलो की है, वो पहले थी, ठीक है ना। मैं दोबारा बोलूंगा, अगर एक क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम के अंदर सेम बन जाता है, आप एज्यूम करके आ जाएं कि 115 बीएससी का ऑप्शन आपने लिया हुआ है। अब बच्चा कहता है सर अगर 115 बीएससी का ऑप्शन लिया है तो क्या उनको एडवांस टैक्स पे करना है? बिल्कुल पे करना है, बट अगेन अगर आप 115 बीएससी लोगे तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेंगी, फिर 30,000 माइनस नहीं होगा। याद करो ना, 115 बीएससी वालों को डिडक्शन नहीं मिलती, फिर इनकम कुछ आपकी अलग आएगी जी। तो बच्चा कहता करना क्या है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ जो भी आप करके आओ ना एजम्पशन लिख के आना, एजम्पशन लिखना मत भूल जाना, क्योंकि अगर तुम एजम्पशन लिखना भूल गए तो फिर कल्याण हो जाएगा बिल्कुल ही। तो एजम्पशन लिखना बहुत जरूरी है, बस ये बात ध्यान दो कि आप स्कीम कौन सी ले रहे हो। मेरे अकॉर्डिंग क्वेश्चन साइलेंट हो, डिफॉल्ट स्कीम से करना, बट अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हें नॉर्मल से आसान लग रहा है, ठीक है, या वो नॉर्मल पूछना चाह रहा है, तो फिर नॉर्मल से कर लो, आंसर तो भी वो सही होगा, 100% परफेक्ट आंसर होगा, उसके इसमें कोई क्लेश ही नहीं है जी। अगर वो कह दे कि दोनों में से बेनिफिशियल कौन सी है, फिर तो बात ही अलग है जी, फिर तो आपको दोनों से करके बताना पड़ेगा, फिर बताना पड़ेगा बेनिफिशियल कौन सी है जी। चलो अब यहाँ पे एक बार फटाफट से आओ। अब अगर 8,28,500 है तो 5 लाख से कितने ऊपर है, 3,28,500, तो उसका 20% प्लस में 12,500, तो 78,200 रुपये का टैक्स बना होगा। ये क्या हो गया, 7,28,500 कैसे है? अच्छा 1 लाख तो कैजुअल इनकम है, सॉरी 1 लाख कैजुअल इनकम है, तो 1 लाख पे तो 30% हो गया, 30,000 पे 8,58,500, माइनस में एक लाख बाहर निकाल दो, ठीक है जी, और ये तीस हज़ार रुपये के डिडक्शन, ये हो गया सात लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ माइनस पाँच लाख, इसका ट्वेंटी परसेंट प्लस में बारह हज़ार पाँच सौ, ये बनेगा अट्ठावन हज़ार दो सौ रुपये, अट्ठावन हज़ार दो सौ बना ना, और तीस हज़ार हो गया लॉटरी वाला, ऑनलाइन गेम वाला, अट्ठासी दो सौ टैक्स हो गया, चार परसेंट सेस जोड़ दोगे, अब इसमें चार परसेंट सेस जोड़ोगे, nine one seven two eight इतना आ गया, nine one seven two eight. इसमें सब टीडीएस कितना कटा था, टीडीएस तीस हज़ार माइनस कर दिया, अब तीस हज़ार माइनस कर दिया तो नेट आपका जो टैक्स आ गया राउंड ऑफ करने के बाद six one seven three zero आ गया। अब ये एडवांस टैक्स आ गया, मतलब इतना हमें एडवांस में टैक्स पे करना है। रीजन क्योंकि एस्टीमेट टैक्स लाइबिलिटी मेरी दस हजार या उससे ऊपर की है, याद है, अगर मेरी एस्टीमेट टैक्स लाइबिलिटी टेन थाउजेंड या उससे ऊपर की होगी तो मुझे एडवांस टैक्स पे करना पड़ेगा। यहाँ पे है सिक्स वन सेवन थ्री जीरो। अब मुझे एडवांस टैक्स पे करना है, कितनी इंस्टॉलमेंट के अंदर पे करना है, चार। अब एक बार निकालना है इसकी चार इंस्टॉलमेंट। अब अगर आप चेक करोगे यहाँ पे चार इंस्टॉलमेंट देखो, पंद्रह जून, पंद्रह सितंबर, दिसंबर और मार्च, पंद्रह पैंतालीस सेवेंटी फाइव, ये आपको टोटल इतना एडवांस टैक्स यहाँ पर पे करना है, ये बात ध्यान दो। और हर इंस्टॉलमेंट पर कितना पे करना है, ये तो क्यूमुलेटिव है। अब हर इंस्टॉलमेंट पर कितना पे करना है, अगर यहाँ पर इतना पे कर दिया तो इसमें से ये माइनस कर दोगे, बैलेंस इतना आएगा। अगर यहाँ तक इतना पे कर दिया, इसमें से ये माइनस पे कर दोगे, बैलेंस इतना आएगा। अगर यहाँ तक पे कर दिया तो इसमें से ये माइनस कर दोगे, बैलेंस आपका इतना आएगा। बस एक बार ध्यान दो। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है आज? हाँ जी, कोई दिक्कत परेशानी तो बता दो भाई, क्या लोग कर दूं? तो ये जो बच्चा कहता है सर एडवांस टैक्स करना क्या होता है, भाई एडवांस टैक्स कुछ भी नहीं है ना, जो तुम नॉर्मल टैक्स कैलकुलेट कर रहे हो ना, एडवांस टैक्स उसी का तो निकलेगा। तुम्हें नॉर्मल टैक्स निकालना है, तुम नॉर्मल निकालते हो। अब नॉर्मल के बेस पर लास्ट में फाइनल टैक्स आएगा, अगर वो दस हजार उससे ऊपर का है तो वही एडवांस टैक्स है, उसको चार इंस्टॉलमेंट के अंदर डिवाइड कर दो। ये एडवांस टैक्स वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ जी, लास्ट क्वेश्चन मेरे ख्याल से आपका है क्वेश्चन नंबर टू। आओ जी एक बार चेक करते हैं क्या है। अब वो कह रहे हैं red limited, red limited Indian company has estimated its income, estimated its income for the previous year तेईस चौबीस। कह रहा है calculate advance tax payable by it from the following. आपको एडवांस टैक्स पेबल निकालना है। अब पहला बिजनेस इनकम दस अस्सी, हाउस प्रॉपर्टी आफ्टर ट्वेंटी फोर सात लाख बीस हजार, long term gain immovable property पर फर्स्ट नवंबर तेईस को तीन लाख साठ हजार, interest on bank deposit other than saving मतलब मे बी एफडी का इंटरेस्ट है, एफडी का पैंतालीस हजार, और TDS on business income and interest was sixty thousand, और फिर डिडक्शन जो है एट्टी जी की वो एक लाख रुपए की है। तो उसने बोला एडवांस टैक्स पेबल निकाल दो। पहले मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, बिजनेस की इनकम कितनी है, दस अस्सी है, ये आ गया। सात लाख बीस हजार रुपए की हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, कंप्यूटेड है, सात लाख बीस हजार रुपये आ गया। तो और लॉन्ग टर्म गेन इसमें से आपको डिडक्शन नहीं मिलती, पहली बात तो ये।
इसमें से आपको डिडक्शन नहीं मिलनी लॉन्ग टर्म गेन में से, उसको आप अलग लेके चलो। फिर इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट पैंतालीस हज़ार रुपये का, तो पैंतालीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट जोड़ दिया आपने, तीन साल का लॉन्ग टर्म गेन और पैंतालीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट, तो इनकम आ गई बाईस लाख पाँच हज़ार। अब बाईस पाँच में से डिडक्शन कौन कौन सी मिलनी है, एटी जी की एक लाख मिलनी है जी, और आपको इंटरेस्ट की डिडक्शन इसमें मिलेगी नहीं मिलेगी, यहाँ पे कौन है, कंपनी है भाई, कंपनी वाले केस को तो मेरे ख्याल से इंडिविजुअल एच यू एफ उसको मिलती है ना, एट्टी टी टी ए मिलेगा ना एट्टी टी टी बी मिलेगा, दोनों में से कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, ना ए मिलेगा ना बी मिलेगा, कोई बेनिफिट मिलेगा ही नहीं आपको जी। अब यहाँ पे चेक करो, बस एट्टी जी मिलेगा, ये आपकी टोटल इनकम आ गई इक्कीस लाख पाँच हज़ार। अब इस पे निकाल दो टैक्स। अब कंपनी है ना, लॉन्ग टर्म गेन पे तो ट्वेंटी परसेंट है, तो ये आ गया सेवेंटी टू थाउजेंड का टैक्स आ गया। अब इसमें से इक्कीस लाख पाँच हज़ार आपकी इनकम आ गई इक्कीस लाख पाँच हज़ार, उसमें से लॉन्ग टर्म गेन निकाल दो, कितना है जी आपका लॉन्ग टर्म गेन जो निकल के आएगा वो आएगा तीन लाख साठ हज़ार, ये आ रहा है सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार। अब कंपनी है, इसका तीस परसेंट टैक्स आएगा, तो आएगा पाँच लाख तेईस हज़ार पाँच सौ, ये निकल के आएगा जी। अब seventy two long term gain पे टोटल आ गया इतना, ठीक है। क्या सरचार्ज एप्लीकेबल होगा? नहीं। अब इसमें चार परसेंट सेस जुड़ेगा क्योंकि इनकम पांच लाख से ऊपर है, रिबेट में, सॉरी रिबेट की तो बात यहाँ पे ऐसी नहीं होगी क्योंकि कंपनी है और कंपनी वाले केस में रिबेट मिलती नहीं है। अब ये टैक्स लाइबिलिटी आ गई जी इतनी, साठ हज़ार रुपये का टीडीएस करा था आपका, वो माइनस कर दिया, बैलेंस एडवांस टैक्स आ गया इतना। अब कंपनी वाले केस के अंदर भी चार इंस्टॉलमेंट है, ये चार इंस्टॉलमेंट आपके यहाँ पे निकल के आ रही है जी। ये क्वेश्चन है, बताओ एडवांस टैक्स वाला। अब बताओ कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी अजीब लग रहा तो बता दो जी, ठीक है जी। तो अब बस हमारा एक क्वेश्चन बैलेंस हमारा बचा है मैट वाला, ठीक है ना। बाकी सारे के सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं, बस ये पर ध्यान दो जी, कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का पक्का लॉक कर दो इसको जी। चलो अब यहाँ पे आ जाओ जी। अब फाइनली टॉप क्वेश्चन जो थे, top most question, most expected question मैंने सारे कंप्लीट कर लिए हैं। अब यहाँ पे हमारा जो बैलेंस बचा है ये लो जी, ये वाला क्वेश्चन जो है ना, ये वाला मैट वाला, ये हमारा बैलेंस बचा हुआ है जी, ये वाला क्वेश्चन जी। अब इधर देखो ध्यान से, अब ये क्वेश्चन में है क्या, अब ये क्वेश्चन में ना कुछ भी नहीं है, ये क्वेश्चन में आपकी है मैट की कैलकुलेशन, मतलब बुक प्रॉफिट की कैलकुलेशन। अब देखो बुक प्रॉफिट की कैलकुलेशन में ना काफी सारी चीजें ऐड होती हैं और काफी सारी चीजें माइनस होती हैं, और वो सारी हमें ना याद करनी जरूरी है, बट सारी हम याद कर नहीं सकते, तो चांसेस इसके एग्जाम में आने के बहुत कम होते हैं। बट अगेन बोलूंगा कि नहीं आएगा मैं कह नहीं सकता। अब बुक प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? बुक प्रॉफिट का मतलब होता है profit as per companies act. भाई क्योंकि जो तुम्हारे बुक प्रॉफिट आएंगे उसी का ही तो मैट एप्लीकेबल होगा ना। मेरा क्वेश्चन बस इतना सा है कि जो भी आपके यहाँ पर बुक प्रॉफिट निकल के आएंगे, हेलो भाई साहब, जो भी यहाँ पे मतलब जितने भी आपके यहाँ पे बुक प्रॉफिट निकल के आएंगे, मेरे को लग रहा है मैंने स्क्रीन दिखाई नहीं बीच में, स्क्रीन नहीं दिखाई ना, तो ये नो, नोट्स तुम्हें साथ साथ देखने पड़ेंगे, फिर ऐसे समझ में ही नहीं आएगा। नोट्स तुम्हें साथ साथ, मेरे को तो अब मैंने तो अब देखा भाई साहब स्क्रीन नहीं दिखाई, मेरे को लग रहा है नहीं दिखाई ना। वैसे नोट्स मैंने TELEGRAM पे डाले हुए हैं, एक बार चेक कर लेना नोट्स, ठीक है ना। उसमें ये TELEGRAM पे नोट्स डले हुए हैं fifty plus twenty most expected seventy question के नाम से, ठीक है जी। मेरे को, मैंने तो अभी देखा, मैंने कहा स्क्रीन तो मैंने दिखाई नहीं। चलो इधर आओ जी, अब यहाँ पे, अब एक बार यहाँ पे चेक करो मैट वाला क्वेश्चन। तो मैट में जो बुक प्रॉफिट निकालते हो ना, वो प्रॉफिट निकालते हो as per companies act. Profit कैसे निकालोगे? प्रॉफिट जो निकालोगे वो निकालोगे एज पर कंपनीज एक्ट निकालोगे, बस ये पर ध्यान दो जी, ठीक है ना। मतलब आपको प्रॉफिट जो निकालना है वो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग निकालना है। अब उसमें डेप्रीसिएशन भी जो माइनस होगा ना, वो कंपनीज एक्ट वाला माइनस होगा, Income Tax एक्ट वाला माइनस नहीं होगा, पहली बात तो ये ध्यान दो जी। और उसके बाद जो एडजस्टमेंट आप थोड़ी थोड़ी पीजीपी के अंदर नहीं करते, ऑलमोस्ट वैसी वैसी एडजस्टमेंट जो है वो मैट के बुक प्रॉफिट के अंदर भी होती हैं। अब एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर चेक करते हैं क्या लिखा है। वो कह रहे हैं डोमेस्टिक कंपनी, एक कंपनी है डोमेस्टिक कंपनी एबीसी लिमिटेड, ठीक है, furnish the following particular assessment year चौबीस पच्चीस and solicit your advice on the application of section number one one five JB. फिर कह रहे हैं you are also required to compute his total income and tax payable. आपको टैक्स लाइबिलिटी निकालनी है, उसकी टोटल इनकम निकालनी है। अब यहाँ पे दोनों तरीके से निकालनी है, नॉर्मल और मैट दोनों तरीके से कैलकुलेट करना है। अब देखो यहाँ पे profit as per P and L account one ninety five, ये हमारा बेस बन गया। अब पहले मैं निकाल रहा हूं नॉर्मल, ठीक है ना। पहले अभी, पहले अभी हम मैट की बात नहीं कर रहे, हम बुक प्रॉफिट की बात नहीं कर रहे, नॉर्मल कैलकुलेशन। आगे देखो, अब वो कह रहे हैं इसमें इंक्लूड है excess realise on sale of land held as investment. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, सोच समझ के बताना चाहिए। अब आपको एक्सेस पैसा मिला किस पर, sale of land held as investment, तो ये कैपिटल गेन की इनकम हो गई ना भाई। जो तुमने सेल किया उस पर तुम्हें एक्सेस पैसा मिला तो इनकम किसकी होगी, कैपिटल गेन की इनकम होगी। जब कैपिटल गेन की इनकम होगी तो बिजनेस के पी एंड एल में आएगा ही नहीं। तो ये तीन, तीन लाख हमें यहाँ से माइनस करने पड़ेंगे, तीस लाख रुपए यहाँ से माइनस करने पड़ेंगे। रीजन इन्वेस्टमेंट मतलब कैपिटल एसेट, तो वो कैपिटल गेन की इनकम होगी, वो यहाँ पे नहीं आएगी, बस ये पर ध्यान दो। आगे देखो, Depreciation on S L M basis आप सब जानते हो, ये भी हमें ऐड करना पड़ेगा जी। फिर provision of loss of subsidiary, ये भी हमें सब्सिडरी कंपनी के लॉस भी हमें ऐड करने हैं। अब depreciation as per income tax rules वाला ये माइनस करते हैं जी, ठीक है। फिर short term gain on sale of, uh, mention above, ये वहां जाएगा आपका। ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस, अब ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस 50 लाख रुपए, ये माइनस कर दोगे आप, ठीक है। और फिर बाद के अंदर माइनस होंगे अनएब्जॉर्ब डेप्रीसिएशन, मतलब पहले ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस माइनस कर दिए, फिर तुम्हारी इनकम निकल के आ गई, फिर अगर बाद में कुछ इनकम बचेगी तो अनएब्जॉर्ब डेप्रीसिएशन वहां से माइनस करने होंगे, बस ये पर ध्यान दो। अब आगे देखो, the company has also represent you that the excess realize on sale of land can not be form part of book profit, ठीक है। अब वो यहाँ कह रहे हैं you, you will have to deal with the issue assuming the company not required to comply with Ind AS, the annual turnover जो है वो कंपनी की 40 करोड़ रुपए की है। अब पहले नॉर्मल इनकम निकालते हैं। अगर मान लो मैट नहीं निकालना, ओए भाई साहब इधर, अगर मैट नहीं निकालना नॉर्मल इनकम, तो नॉर्मल इनकम किस तरह से निकलेगी देखो जी। नेट प्रॉफिट एक करोड़ पचानवे लाख माइनस में एक्सेस जो रियलाइज किया वही कैप, कैपिटल गेन वाला उसको अलग कर दिया, फिर डेप्रिसिएशन एस एल एम वाला जोड़ दिया आपने, प्रोविजन जोड़ दिए, एक करोड़ साठ लाख जोड़ दिया, तो टोटल तुम्हारा तीन करोड़ पच्चीस लाख आ गया। फिर डेप्रिसिएशन कितना था उसके अंदर, Income Tax डेढ़ करोड़, तो ये बैलेंस आ गया वन करोड़ सेवेंटी फाइव। फिर आपने लॉस माइनस कर दिए पचास लाख के, ये तुम्हारी नेट इनकम आ गई। इसमें तुमने फिर कैपिटल गेन चालीस लाख का जोड़ दिया, टोटल इनकम आ गई। फिर बाद में माइनस किया अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन, तो बैलेंस बचा एक करोड़ पांच लाख। अब अगर एक करोड़ पांच लाख है और अगर वो कंपनी है तो कंपनी वाले केस में आप सब जानते हो थर्टी परसेंट टैक्स एप्लीकेबल है अगर हमें टर्नओवर नहीं दी, बट अगर टर्नओवर दी है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट है। एक बार चेक करना उसने टर्नओवर क्या दी है, उसने एनुअल टर्नओवर जो दिया है एबीसी कंपनी के चालीस करोड़ है। अब एनुअल टर्नओवर चालीस करोड़ है, हर इस साल की, पिछले साल के, इस साल के उसने बताया नहीं है, तो इन्होंने क्या रेट एप्लीकेबल करा है जी, पच्चीस परसेंट। देखो टर्नओवर वही है ना, चार सौ करोड़ से कम है, बट इन्होंने गलत दिया है, क्योंकि जो हमें टर्नओवर चेक करनी होती है वो चेक करनी होती है प्रीवियस ईयर इक्कीस बाईस की। अब प्रीवियस ईयर इक्कीस बाईस के टर्नओवर चेक करनी है वो तो इन्होंने बताया नहीं, बट एज्यूम कर लिया कि इक्कीस बाईस के अंदर भी सेम थी, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट प्लस में सेवन परसेंट सरचार्ज प्लस में चार परसेंट सेस, आपका फाइनल आंसर जो निकल के आएगा वो ये निकल के आएगा। अगर आप नॉर्मल स्कीम फॉलो कर रहे हो, मैट फॉलो नहीं कर रहे। मैं दोबारा बोल रहा हूं, अगर आप नॉर्मल स्कीम फॉलो कर रहे हो, मैट फॉलो नहीं कर रहे, तो आपका नॉर्मल टैक्स ये वाला आएगा जी, ठीक है। अच्छा अब बात करते हैं मैट की, बुक प्रॉफिट निकालने पड़ेंगे। अब बुक प्रॉफिट कैसे निकलेंगे वो देख लो यहाँ पे जी। देखो बुक प्रॉफिट कैसे निकलेंगे, पहला वही नॉर्मल, फिर एस एल एम वाला जोड़ दोगे, प्रोविजन जोड़ दोगे सब्सिडरी कंपनी के, ये हो गया एक करोड़ सॉरी तीन करोड़ पचपन लाख। अब इसमें से माइनस कर दोगे डेप्रीसिएशन, गलती से भी Income Tax वाला मत कर देना, ये करेंगे आपका कंपनीज एक्ट वाला जी।
जो कंपनीज एक्ट वाला डेप्रीसिएशन है वो माइनस करेंगे, बस ये पर ध्यान दो। एक बच्चा कह रहा है सर तो क्या ये माइनस नहीं करना, ये आपका excess realise, answer is no. ये उस बुक प्रॉफिट की कैलकुलेशन के ऐड और लेस में दिया ही नहीं हुआ, तो इस पे मैट एप्लीकेबल होगा, इसका कुछ भी नहीं करना आपको, बस इसको माइनस करना है, इसको माइनस करना है। फिर आपका डेप्रिसिएशन Income Tax वाला ये काम आएगा Income Tax में। अभी हम क्या कर रहे हैं, बुक प्रॉफिट, और book profit as per companies act, उसमें डेप्रीसिएशन जो माइनस करेंगे वो कंपनीज एक्ट वाला करेंगे। ये शॉर्ट टर्म गेन ये तो अलग ही है जी। अब बुक प्रॉफिट निकालते हुए ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस और अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन, इनमें से जो भी लेस होता है ना वो माइनस करते हैं। जैसे नॉर्मल बिजनेस की इनकम निकालते क्या कर रहे हैं, नॉर्मल इनकम बिजनेस की इनकम निकालते हुए ये माइनस भी कर रहे हैं, ये माइनस भी कर रहे हैं। बट अगर मैं निकाल रहा हूं बुक प्रॉफिट, हेलो इधर, अगर मैं निकाल रहा हूं बुक प्रॉफिट तो इन दोनों में से जो भी लेस होगा वो माइनस करेंगे। बताओ ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस और अनएब्जॉर्ब्ड, इनमें से लेस क्या है, 50 लाख, तो सिर्फ 50 लाख हम माइनस कर सकते हैं, इसके ऊपर माइनस नहीं करेंगे। आप चेक करो यहाँ पर, ये देखो 50 लाख माइनस किया बस यहाँ पे ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस और it's less than unabsorb, तो जो लेस वालों को माइनस करेंगे और बैलेंस आपके बुक प्रॉफिट आ रहे हैं। और इस बुक प्रॉफिट पर क्या करोगे, 15% टैक्स लगा दोगे जी, आपका 15% आ गया। फिर इनकम 1 करोड़ से ऊपर है, 7% सरचार्ज, ये टैक्स पेबल है, 4% सेस, इतना आएगा। अब यहाँ पे मैट आपका ज़्यादा है और नॉर्मल कम है, तो क्या पे करोगे, मैट पे करोगे। जितना ज़्यादा है उतने का क्या मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा, बस ये पर ध्यान दो। जितना आपका मैट ज़्यादा है उतने का तुम क्रेडिट अवेल कर लोगे, बस ये पर ध्यान दो। ये गवर्नमेंट यहाँ पर कहना चाह रही है, बस ये पर ध्यान देना। क्या मेरी बात निकल के आ रही है जी? तो ये पॉइंट हमारे यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं जी, ठीक है। तो अब जाके जो भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। मैं एक बार दोबारा बोलूँगा कि एक बार नोट्स डाउनलोड करके इसको देख, क्योंकि बीच में कुछ मिनट्स के लिए मेरी सिर्फ वीडियो वीडियो आ रही है और मतलब वो नोट्स नहीं दिख रहे, तो नोट्स एक बार आपके पास होंगे, वहां से आप देख लेना जी, ठीक है जी। तो फाइनली अब जाके हम कह सकते हैं कि top 50 most expected question income tax के स्वाहा। अब बस हमारा दिसंबर 23 वाला पेपर बचा हुआ है, gst का तो हम कंप्लीट कर चुके हैं, सिर्फ डीटी का बचा है। और I think D उसके अंदर मेरे ख्याल से 5 क्वेश्चन बनते हैं शायद, टोटल 5 बनते हैं, अ, 4 बनते हैं, 15, 4 बनते हैं, अच्छा हाँ 4 क्वेश्चन बनते हैं बस। तो 4 के 4 हम एक बार कर लेंगे होपफुली कल वाली क्लास में, या अगर आज मेरा नेट सही हो गया तो आज मैं दोबारा से लाइव आ जाऊंगा और लाइव क्लास के अंदर हम कंप्लीट कर लेंगे। आज शाम को सिक्योरिटी लो का मैराथन भी है, ये बात ध्यान देना, शाम को 7 से लेके वही सुबह 1-2 बजे तक सर का मैराथन चलेगा जी, ठीक है जी। Bye bye, take care, thank you so much, God bless you. कोई भी डाउट हो आपको मैं एक बार अपना पर्सनल नंबर दे रहा हूँ, उस पर आप मुझे पर्सनल डाउट भेज सकते हो। इस, अगर आज वाली क्लास में कोई भी डाउट होगा कमेंट जरूर करना कि जो हमने सेशन लिए आज, आज वाला मान लिया मैंने लाइव नहीं हो सका, बट मजबूरी थी, बट मैं क्लास मिस करना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने लाइव नहीं, मतलब लाइव का वेट नहीं किया। तो सबने कमेंट जरूर करना है कि जो भी तुम्हारे सेशंस हैं वो सारे के सारे कैसे गए हैं, बस ये पर ध्यान दो जी, ठीक है जी। तो एक बार आप नंबर नोट कर लो, 9643036663 जी, ठीक है, नंबर है, आप इसे व्हाट्सएप कर सकते हैं जो भी आपको डाउट होगा, और मैं आपको ऑडियो के थ्रू रिप्लाई कर दूंगा। होपफुली आप भी मेरे को ऑडियो के थ्रू अगर डाउट भेजोगे तो और ईजी हो जाएगा डाउट सोल्व करना, बस ये पर ध्यान दो जी, ठीक है जी। चलो ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, God bless you, जय हिंद। फिर मिलूंगा बहुत जल्दी कल शाम को, और अब तो 4-5 दिन, मतलब 2-3 दिन हमारे बचे हुए हैं, फिर तो बस आपने तैयारियां करनी है जी, ठीक है जी। जय हिंद, गॉड ब्लेस यू।